ये वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है और इसके मल्टीपल पार्ट्स आने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर आप लोग को मिलेगा एक ओवरपावर्ड मेन कैरेक्टर जो कि थोड़ा साइको है और वो अपने जीतने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। और जब मैं बोल रहा हूँ किसी भी हद तक तो मेरा मतलब किसी भी हद तक। और उसके पास एक और साइको गर्लफ्रेंड होती है जो कि उससे भी बड़ी साइको होती है, वो तो किसी भी हद के आगे तक भी जा सकती है। तो इस anime के अंदर आपको बहुत मार धाड़, एक्शन और डरावने सीन देखने मिलने वाले हैं। तो मैं यही बोलूंगा, पॉपकॉर्न लेके बैठ जाओ, रोटी भाजी लेके बैठ जाओ और इसको देखना स्टार्ट करो कि ये वीडियो बहुत मस्त होने वाला है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। स्टोरी के शुरुआत में हमें दिखाते हैं कि एक लड़का जमीन पे गिरा होता है और उसके सामने एक पिंक बाल वाली लड़की रहती है जो कि उसको उठा रही होती है और बोलती है कि तो बहुत अजीब है, तुम ऐसे नहीं जा सकते। वेल, अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि एक इंसान अपना मुंह खोल के देखता है आगे तो वो देखता है कि उसके मॉम डैड वहां पे नहीं होते और कोई उसके ऊपर एक हथियार से हमला करता है। फिर हमें नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं कि एक बंदा अपनी नींद से उठता है और अपने फोन की तरफ देख रहा होता है। फिर हमें ये मालूम पड़ता है कि आज की डेट होती है 421 और वो अपने स्कूल में आराम से बैठे होते हैं सब लोग, जहाँ पे उनके टीचर आते हैं, सबको बोलते हैं क्लास खत्म हो गई, अब तुम लोग अपने अपने रास्ते जा सकते हो। तो सारे बच्चे अपने रास्ते जा रहे होते हैं, लेकिन हमारा मेन कैरेक्टर अपने फोन में कुछ ना कुछ लिख रहा होता है। ये असल में अपनी रोज की एक डायरी मेंटेन करके रखता है जिसके अंदर ये मेंशन करता है कि इसने आज पूरे दिन में क्या देखा और क्या क्या हुआ इसके साथ। वेल, इसके सारे दोस्त कहते हैं कि क्या तुम हमारे साथ बाहर घूमने चलोगे, तो ये उनको कुछ जवाब नहीं देता और चुपचाप यहाँ से निकल लेता है। मीनवाइल यहाँ पे ये पिंक गर्ल के आसपास उसकी बहुत सारी दोस्त होती है और टीचर भी उनसे कहते हैं कि बेटी तुम बहुत अच्छा काम करती हो, तो, तो तुम एक काम करो, तुम क्या इसके बाद टीचर्स के रूम में आके हमारा थोड़ा हेल्प कर सकती हो। ये सब देखने के बाद हमारा ये लड़का अपने सारे के सारी चीजों को अपने नोट्स में लिखता है अपने फोन में और वहां से निकल लेता है। वो अपने रास्ते घर जा रहा होता है, देखता है कि उसके सामने एक पत्थर है, तो वो ये भी लिखता है कि उसके सामने एक पत्थर है, मतलब ये बंदा कितना बोरिंग है, है ना। वेल, ये थोड़ा और आगे बढ़ता है और हर एक चीज अपने नोटबुक में लिखता रहता है। आई मीन ब्रो कुछ और भी कर ले भाई, फोन के बाहर भी जिंदगी है। ये अपने घर पहुंचता है, इसको ये मालूम पड़ता है कि इसकी मॉम आज लेट आने वाली है, तो ये बोलता है कि आह, मेरे कोई दोस्त है नहीं, इसलिए मैंने अपने खुद के दोस्त बना के रखे जो कि इमेजिनरी फ्रेंड्स है। ऐसा बोल के वो अपने रूम में बैठता है चद्दर उड़ के और बोलता है ड्यूस बाहर आ जाओ। आई मीन तू पोकेमोन देख रहा है क्या मेरे भाई? नहीं ना। और तभी ये एक नई दुनिया में पहुंचा जहाँ पे पूरा दुनिया पर्पल कलर का होता है, पर्पल और पिंकिश का मिक्स। यहाँ पे एक अजीब सा गॉड टाइप एंटिटी बीच में बैठा होता है जो कि बहुत सारी चीजों के ऑपरेट कर रहा होता है और कहता है कि आह, अब मैं तुम्हारे साथ एक गेम खेलूंगा, मैं तो हूँ गॉड ड्यूस एक्स माकिना, मैं टाइम और हर एक चीज का गॉड हूँ। तो तभी यहाँ पे एक छोटी बच्ची आती है जो कि एक कैट की तरह दिख रही होती है, वो यहाँ पे आके इससे मस्ती करती है और कहती है तुम कब से अपने फोन में बार बार चीजें लिखते रहते हो। ऐसे बोल के वो भुट्टा खा रही होती है और वो भुट्टा इसके ऊपर थूकती है। तभी ड्यूस इससे बोलता है कि मैं तुम्हें एक गिफ्ट देने वाला हूँ, ये कोई रैंडम डायरी नहीं होगी, ये होगी तुम्हारी फ्यूचर डायरी। इस डायरी के अंदर तुम सारे के सारे चीजें लिखोगे और तुम्हारे साथ फ्यूचर में जो भी होने वाला है वो सब तुम्हें मालूम पड़ेगा। वेल, ये सब सुनने के बाद ये बंदा अपने नींद से उठता है, बोलता है कि हाँ भाई वो बुढ़ा मेरे को पका रहा था। ऐसे बोल के उठता है, बोलता है कि मुझे फ्यूचर मालूम पड़ेगा। ओ एक सेकंड, मेरे फोन में मैसेज क्या आ रहा है। जैसे वो अपना मैसेज खोलता है तो देखता है कि वो मैसेज आया होता है ड्यूस एक्स माकिना से और वो कहता है ये तो मेरे इमेजिनेशन का हिस्सा था, इससे मुझे मैसेज कहाँ पे आया। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि रात को कोई तो भी एक लड़की भाग रही होती है और उसके पीछे एक आदमी उसका पीछा कर रहा होता है उसको मारने के लिए। ये लड़की अपनी जान बचा के भाग रही होती है, लेकिन वो गुंडा उसे पकड़ लेता है और उसके पास आके हमला करके उसे मार देता है। मीनवाइल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारा मेन कैरेक्टर अपने नींद से उठता है और बोलता है कि मेरे फोन में आज का डेट पहले से ही लिखा हुआ और आज क्या क्या होने वाला है वो सब लिखा हुआ है, ये ऐसे कैसे हो सकता है? फिर वो बोलता है कि मैं एक बुलजाई मारूंगा। फिर मुझे टीवी पे ये मालूम पड़ा कि कोई सीरियल किलर ने किसी का हत्या कर दिया है और ऐसी सब कुछ चीजें चल रही है, ऐसा बोल के वो आगे बढ़ रहा होता है। वो बोलता है कि ये सब कैसे हो रहा है, स्कूल में लोग एस्केप करने वाले हैं, अजीब अजीब चीजें लिखी हुई है इसके अंदर और ये सब पहले से कैसे लिखी हुई है, क्या मैंने मेरी नींद में लिखा, ऐसा बोल के एकदम से कंफ्यूज होता है। तो ये एक डार्ट उठाता है और उसको वो बुलजाई पे मारता है और प्रॉपरली बुलजाई पे लगता है। फिर वो बोलता है आज का दिन अच्छा है। फिर वो अपना नाश्ता खाने के लिए नीचे जाता है तो देखता है कि टीवी पे पहले से ही वो वाला न्यूज आ रहा होता है जो उसने पहले ही पढ़ के रखा होता है। वो बोलता है ऐसा कैसे हो रहा है, ये सब चीजें एक कोइंसिडेंस है क्या, ऐसा बोल के वो शॉक होता है। वो अपने फोन में चेक करता है हर एक चीज, तो वो बोलता है तो एकदम वर्ड टू वर्ड परफेक्ट वैसे का वैसा ही है। फिर वो अपने स्कूल के लिए निकलता है तो देखता है कि वो दो तीन लोग वहां पे आए होते हैं जो कि कभी उस रास्ते से नहीं आते। वो बोलता है कि ये चीज मैंने पहले मेरे बुक में लिख के रखी है, ऐसा कैसे हो रहा है। वो स्कूल में बैठा होता है, उसका एक सरप्राइज टेस्ट हो रहा होता है, लेकिन सारे के सारे टेस्ट के आंसर उसके फोन में पहले से ही होते हैं। तो वो अपने फोन में सारे आंसर लिखता है, बोलता है भाई ये तो बड़ा आसान है। तभी एक चपड़गंजू उसके पास आता है, बोलते है ब्रो तेरे को फुल मार्क्स कैसे मिले और मेरे को फुल मार्क्स कैसे नहीं मिले, तू इतना स्कॉलर कब से हो गया? तो वो बोलता है बस यार जो आज क्वेश्चंस आए थे वो सबका आंसर मुझे पहले से ही आता था। फिर वो अपने फोन में फिर से चेक करता है तो उसको ये मालूम पड़ता है कि खाना खाने वाले टाइम पे एक लड़की अपनी उंगली कटवा देती है। हर एक चीज देख के शौक होता है, बोलते है ये सब कैसे हो रहा है। फिर वो अपने घर जा रहा होता है तो कुछ लोग उससे सवाल पूछते हैं कि बेटा तुम्हें वो रिसेंट वाले केस के बारे में कुछ पता है? वो कहता है ये भी मुझे नहीं पता। फिर वो बोलता है कि अपने ड्यूस माकिना के पास जाके कि भाई तुमने ये सब कैसे किया, तुम तो मेरे इमेजिनेशन का हिस्सा हो। तो वो कहता है नहीं नहीं नहीं, मैं तुम्हारे इमेजिनेशन का हिस्सा नहीं हूँ, मैं एक असली गॉड हूँ मेरे बेटे, मैं हर एक चीज को कंट्रोल कर सकता हूँ, मैं हूँ ड्यूस एक्स माकिना, मैं हूँ god of space time and everything. ये सुन के वो छोटी बच्ची भी उसके पास आती है और बोलती है कि अब तुम्हारे पास जो चीज है उसका नाम है फ्यूचर डायरी, ये तुम्हारी खुद की डायरी, ये तुम्हारे फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर सकती है जो कि तुम्हारे फोन के अंदर है और इसे तुम्हें अपने पास हमेशा रखना है। अगर किसी केस में तुम्हारा फोन टूट गया या खो गया और ये फोन नहीं चलने लगा तो तुम खत्म हो जाओगे, क्योंकि अब तुम्हारी जिंदगी इस फोन के साथ टिकी हुई है और तुम्हें एक डेड एंड मिल जाएगा। ये सब सुन के वो अपने रूम में बैठा होता है और सोच रहा है यार अब मैं करूँ क्या करूँ क्या। फिर वो बोलता है कि हाँ हर दिन ऐसे ही चलता रहेगा, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। वो स्कूल जाता है, देखता है कि हर एक इंसान उसे अजीब नजरों से देख रहा होता है। वो देखता है कि उसके स्कोर्स तो उसको 500 पॉइंट्स मिले होते हैं, जिस वजह से बाकी लोग उसके ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ रहे होते हैं, लेकिन वो अपने फ्यूचर डायरी को पढ़ के दूसरे रास्ते से निकल लेता है। कहता है कि हाँ जब तक ये डायरी मेरे पास है तब तक कोई मेरा बाल भी बांका नहीं कर सकता, ऐसा बोल के चल के जा रहा होता है। इतने में वो बोलता है भाई मेरी जिंदगी तो बहुत अच्छी है। मीनवाइल हमें दिखाते हैं कि अगले दिन वो अपने स्कूल में बैठा होता है, फिर से एक टेस्ट और वो टेस्ट के सारे के सारे आंसर्स अपने फोन में से देख कर लिख रहा होता है और बोलते हैं भाई मेरी जिंदगी बहुत मस्त है। इतने में वो पिंक बाल वाली बंदी पीछे घूम के देखती है उसके पास और स्माइल करती है। ये देख के हमारे हीरो यूकी को लगता है कि है ऐसा कैसे हो गई, पिंक बाल वाली बंदी मेरे पास देख के स्माइल क्यों कर रही है। इतने में पिंक बाल वाली बंदी कुछ तो क्ले को लेके खेल रही होती है उससे। तो सर आके बोलते हैं कि बेटी तुम क्या कर रही हो मिस यूनो गासाई? तो वो कहती है कि मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ, मैं तो बस टाइम पास कर रही हूँ। तो वो बोलता है ठीक है, ऐसा बोल के टीचर वहां से निकल लेता है। फिर एग्जाम होने के बाद हमारा हीरो चल के आगे बढ़ा तो वो देखता है कि उसके टेबल पे वही सेम वो कैट गर्ल वाला ड्रॉइंग बना हुआ रहता है और वो बोलता है इसने क्ले से ये कैसे बनाया। इतने में उसका फोन बजता है और उस पर लिखा होता है कि सीरियल किलर तुम्हारे पास आ चुका है और वो तुम्हें मार देगा, डेड एंड। ये देख के वो शॉक होता है, वो बोलते हैं ऐसा कैसे। इतने में पिंक गर्ल वहां पे आती है और बोलती है ओ तुम्हारे फोन में तुम्हें तुम्हारा फ्यूचर दिख रहा होगा है ना, और अब तुम्हारा फ्यूचर खतरे में है, मुझे पता है कि तुम भी एक डायरी यूजर हो। ऐसे बोल के वो इसके पास आगे बढ़ती है। हमारा हीरो अपनी जान बचा के उससे भाग रहा होता है, दूर दूर भाग रहा होता है, लेकिन हर जगह पे यूनो उसका पीछा कर रही होती है। यूनो उसके पास आगे कहती है रुक जा मेरी बात तो सुन ले, लेकिन ये उसकी बात नहीं सुनता, ये सिर्फ भागता है अपनी जान बचा के, क्योंकि इसे लग रहा होता है कि शायद से यूनो इसे मारने के लिए आ रही है। इतने में वो भागते भागते एक कंस्ट्रक्शन वाले बिल्डिंग में घुसता है, उसके लिफ्ट में जाता है और फ्लोर नंबर फोर्टीन पे जाता है। इतने में यूनो वहां पे आती है और वो गेट को खोलती है, बोलती है मुझे भी तुम्हारे साथ आने दो, ऐसा बोल के वो अंदर घुसती है और बोलती है ओ यूकी, ये तुमने नोटिस नहीं किया कि मेरे पास भी एक डायरी है, मैं भी एक डायरी यूजर हूँ। तो उसको लगता है शायद से यूनो इसको मारने वाले, तो वो कहता है कि अरे मुझे मत मारो, ऐसा बोल के अपने जेब से डार्ट बाहर निकाल के हमला करने ही वाला होता है। यू, यू, यूनो आगे बढ़ती है और हमारे यूकी को किस कर लेती है और बोलती है कि तुम मुझे मार सकते हो लेकिन टेंशन मत लो, मैं तुम्हें इस फ्यूचर से बचाऊंगी, तुम्हारे फ्यूचर में डेड एंड लिखा है, है ना, मैं तुम्हें बचा के रहूंगी, ऐसा बोल के पिंक गर्ल स्माइल करती है और कहती है देखो वो है बंदा जो तुम, तुम्हें मारने के लिए आ रहा है, वो थर्ड डायरी यूजर है, हमें उससे बच के रहना पड़ेगा, पर तुम टेंशन मत लो, तुम्हारा फ्यूचर मेरे डायरी में लिखा होता है क्योंकि मैं हमेशा तुम्हारे ऊपर टैप्स रखती रहती हूँ और हर दस दस मिनट के इंटरवल मुझे मालूम पड़ता है कि तुम क्या कर रहे हो। तो वो कहती है कि अब तुम बस मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें बचा के रहूंगी। ये सब सुन के यूनो को टेंशन आता है, वो बोलते हैं फ्लोर नंबर फोर्टीन पे अगर हम लोग गए तो हम लोग यहाँ मर सकते हैं, तो इसीलिए यूकी और यूनो दोनों के दोनों जाते हैं फ्लोर नंबर सेवनटीन पे। वो कहते हैं कि ये एक सर्वाइवल गेम है और मैं तुम्हें सर्वाइव कराऊंगी, तुम टेंशन मत लो मेरे प्यारे यूकी, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। ये सुन के तो भाई हमारा यूकी एकदम से टेंशन में आता है। आई मीन ये साइको बंदी कौन है भाई, ये हमारे हीरो के पीछे क्यों पड़ी है। इतने में फ्लोर नंबर फोर्टीन पे वो गुंडा आके खड़ा होता है और वो उनको ढूंढ रहा होता है। वो फिर लिफ्ट में आगे बढ़ता है और हमें ये दिखाता है कि हमारे हीरोज असल में रूफ पे आके खड़े हो गए होते हैं। इतने में यूकी को यूनो कहते हैं कि ये सबसे बेस्ट प्लेस है हम लोग के बचने के लिए, बस तुम मेरी बात सुनो, ठीक है, अगर तुम्हें नहीं मरना तुम्हें मेरे साथ रहना पड़ेगा और अगर तुम मेरे से दूर गए तो तुम डेफिनेटली मर जाओगे। तो मेरे पास एक प्लान है, मेरा प्लान सुन लो। ये सुन के वो कहते हैं क्या प्लान, तुम्हारे पास जो डार्ट है तुम्हें उसे यूज करना है, वो डार्ट तुम्हारा फ्यूचर डिसाइड करेगा यूकी। तो ये सब सुन के हमारा गुंडा यहाँ पे ऊपर आता है और इन लोग को ढूंढ रहा होता है। इतने में हमें ये मालूम पड़ता है कि यूनो और हमारी यूकी दोनों के दोनों यहाँ पे छुप चुके होते हैं। तो ये देख के गुंडा बोलते हैं ये लोग कहाँ पे क्या छुपे हुए हैं। हमें ये मालूम पड़ता है कि असल में यूकी और यूनो अपने दो, एक दूसरे को वीडियो कॉल कर रहे होते हैं और वहां पे यूकी का फोन पड़ा होता है जिसके थ्रू यूकी देख रहा होता है कि कहाँ पे क्या चल रहा है। और वो कहती है कि देखो यूकी, ये बात ध्यान में रखना कि जो हमारे फोन है ये हमारे खुद के सबसे बड़े वेपन और सबसे बड़े प्रॉब्लम भी है, क्योंकि अगर फोन गया तो हम भी गए। इतने में यूनो बाहर निकलती है कवर से और इस बंदे के ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ती है। उसी वक्त बंदा अपना फोन बाहर निकाल के चेक कर रहा होता है, तभी यूकी कवर में से बाहर निकलता है और डार्ट से इसके ऊपर हमला करता है और इसके फोन को तोड़ देता है। जैसे वो इसके फोन को तोड़ता है वैसे ये बंदा वॉप होकर एक सर्कुलर बन के यहाँ से मर के निकल जाता है और इसका फोन टूटने की वजह से ये बंदा खुद मर चुका होता है। ये देख के यूकी कहती है कि हाँ आज तो हमारा काम हो गया, चलो हम बाहर जाके कुछ खाते हैं। और ये सब सुन के यूकी बोलता है ये बंदी पागल वागल तो नहीं है, अभी अभी एक बंदे को मारा हमने और ये बोल रहे इसको खाना खाना है, ब्रो ये क्या हो रहा है। फिर इसके बाद हमें ये मालूम पड़ता है कि हमारा हीरो जाता है वापस से ड्यूस एक्स माकिना के पास और उससे कहता है ओए मुझे ये बताओ कि तुमने यहाँ पे मुझे बताया क्यों नहीं कि ये कोई गेम है और ये गेम के मुझे क्या करना है। तभी ड्यूस बोलता है तुम पहला गेम जीत चुके हो, तुम इसके पहले विनर हो और देखो तुम्हारे साथ यहाँ पे बारह और लोग हैं तुम्हें मिला के और इन सब के पास अपनी अपनी डायरीज है। तो तुम अभी एक सर्वाइवल गेम में फंस चुके हो और तुम में से जो भी बंदा इस गेम में जीतेगा, जो आखिरी में बचा रहेगा, वो बनेगा मेरा सक्सेसर, मतलब वो अगला किंग बनने वाला है। तभी टेंथ वाला बंदा एक क्वेश्चन पूछता है, बोलता है कि हमारी डायरी में चीजें अपने आप आती है और अपने आप चेंज भी हो जाती है, ऐसा कैसे होता है? तो ड्यूस बोलता है कि देखो तुम्हें डायरी एक पर्टिकुलर फ्यूचर बताता है जो कि तुम फॉलो करने वाले हो, लेकिन अगर तुम उस फ्यूचर को डायरी में पढ़ने के बाद चेंज करो तो उसके बाद जो आउटकम होने वाला है वो भी चेंज हो जाएगा, इसलिए तुम्हें एक नया फ्यूचर मालूम पड़ता है जो कि तुम्हारे आउटकम के हिसाब से चेंज होता रहता है, इसीलिए बार बार ऐसा होता है। फिर हमारा हीरो बोलता है उसकी डायरी में तो कितनी बार उसका फ्यूचर बार बार चेंज हुआ लेकिन उसने कुछ चेंजेस किया नहीं। तो वो कहता है कि देखो तुम्हारे आसपास भी दूसरे डायरी वाले लोग हैं, अगर वो लोग कोई एक ऐसी चीज करे जिससे तुम्हारा फ्यूचर चेंज होने वाला है तो तुम्हारा फ्यूचर चेंज होगा, लेकिन हाँ तुम्हें सिर्फ मरना नहीं है इस गेम के अंदर, जो बंदा आखिरी में जीतेगा वो अगला गॉड बनेगा। और इस वक्त सबसे टॉप पे तो तुम चल रहे हो मिस्टर यूकी, क्योंकि तुमने अभी अभी एक ओपोनेंट को क्लियर किया है।
इसलिए सबसे ऊपर तुम ही हो, तो सब लोग तुम्हारे पीछे पड़ने ही वाले हैं। वेल गुड लक यूकी। तभी यूनो आती है उसके पास, वो भी इस गेम का हिस्सा होती है और उसके पास देख के निकल जाती है। तो ये बंदा बोलता है कि अगला god of time and space जो बनेगा वो इस गेम को जीतेगा, तो तुम लोग एक दूसरे को मार दो, तुम्हारे आसपास तुम्हारे कॉम्पिटिटर्स खड़े हैं। ये सब देख के सब लोग हंसते हंसते बोले ओके मिस्टर फर्स्ट यूकी, हम तुम्हारे लिए आ रहे हैं। सब लोग उसको बाय बोल के चुपचाप यहाँ से निकलते हैं और हर एक बंदा यहाँ पे एक पर्पल कलर के सिलोवेट के अंदर होता है, तो, तो कि कौन कैसा दिखता है ये किसी को नहीं पता। लेकिन ये बंदे का मुझे हेयर स्टाइल बहुत पसंद है। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि रात के टाइम पे हमारा हीरो यूकी अपने नींद से उठता है और बोलता है इसने मुझे फिर से मेल भेज दिया, मैंने तो इसको मेरा कभी ईमेल आईडी दिया ही नहीं, और ये चौथा मेल है, ये ऐसे कर कैसे रही है। और उसके पास जो डायरी है वो बोलती है लवर्स डायरी उसको, क्योंकि उसके अंदर उसको मेरा फ्यूचर दिखाता है, मतलब वो मुझसे प्यार करती है, ये सब क्या हो रहा है। और हर द, दस मिनट में उसको मैं क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ वो सब मालूम पड़ता रहेगा। भाई मैं क्या करूँ, ये तो मेरे पीछे ही पड़ चुकी है स्टॉकर की तरह। फिर हमें दिखाते हैं अगले दिन हमारा हीरो वापस स्कूल जा रहा होता है अपने डायरी में देख के, और वो सोच रहा होता है कि उसको टोटल बारह लोग को मार के जीतना पड़ेगा। तो ये एक ऑल आउट वॉर जैसा है जहां पे इसको हर एक को मार मार के ही आगे बढ़ना पड़ेगा। और इसने लिटरली एक बंदे को मारा था कल, तो अभी क्या करे, क्या ये एक मर्डरर बन चुका है, अभी इसको क्या करना चाहिए, अपनी जिंदगी कैसे जीनी चाहिए, सब चीजों के बारे में सोच रहा होता है। फिर हमें ये दिखाते हैं कि जैसे ही अपने स्कूल पहुंचा तो, तो जो इसके नॉर्मल वाले सर होते हैं वो आज के दिन पे एब्सेंट होते हैं, जो देखिए हल्का सा टेंशन में आता है, बोलते हैं कि सर क्यों एब्सेंट है। तो क्या इसका ये मतलब है कि इसका जो किलर था वो इसके खुद के टीचर ही थे, मुझे नहीं पता। वेल उसी वक्त ही वापस यूनो के पास देख के बोलता है यार ये बंदी तो एक नंबर की स्टॉकर है, मुझे इससे बच के रहना पड़ेगा, लेकिन इसी ने मेरी हेल्प करी थी, तो मैं करूँ तो करूँ क्या। वेल उसके बाद स्कूल का लेक्चर खत्म होता है, सारे बच्चे आगे जा रहे होते हैं। तभी हमें दिखाते हैं कि हमारा यूकी जा रहा होता है यूनो से बात करने, तो यूनो उससे कहते हैं कि अभी नहीं, अभी मुझे कुछ काम है तो मैं तुमसे बाद में बात करूंगी, पीटी के लेक्चर के बाद, ऐसा बोल के वो आगे निकल जाती है। उसी वक्त हमारा यूकी अपने क्लासरूम में अकेला खड़ा होता है, तो ये पर्पल बंदी यहाँ पे आती है जिसकी हेयर स्टाइल मुझे बहुत पसंद आई। ये यहाँ पे आके कहती है कि अरे आज तुम्हारे टीचर नहीं आए ना, मुझे तुमसे थोड़ा डाउट था, क्या मैं तुमसे बात कर सकती हूँ मिस्टर यूकी। मीनवाइल यहाँ पे यूनो अपने कपड़े बदल रही होती है, तभी उसका फोन बजता है और यहाँ पे ये बंदी अंदर जाती है यूकी के पास बात करने के लिए और उससे कहती है तुम्हें पता है जो तुम्हारे टीचर थे ना वो असल में वही सीरियल किलर थे और वो तुम्हें मारने आ रहे थे क्योंकि तुम नंबर वन हो, है ना। और उनके पास जो डायरी थी उसका नाम था मर्डर डायरी, और आज मैं यहाँ पे आई हूँ उनकी जगह लेने के लिए, मैं हूँ थर्ड। ओह तुम्हारा फोन तो बहुत मस्त है, ऐसा बोल के वो आगे बढ़ती है इसके फोन को लेने के लिए। और तभी हमारे हीरो के फोन पे आता है डेड एंड, और तभी वो कहती है कि ओ बाय द वे यूकी मैं तुम्हें मारने वाली हूँ। उतने में यहाँ पे यूनो आती है और अपने फायर एक्सटिंग्विशर से इस बंदी के ऊपर हमला करती है। ये बंदी जंप मार के पीछे जाती है और बोलती है आ, तुम लोग टेंशन मतलब मैं तुम्हारे पूरे स्कूल को फंसा दिया, ऐसा बोल के जंप मार के बाहर निकल जाती है। जैसे यूकी और यूनो यहाँ से बाहर निकलते हैं वैसे इनका पूरा स्कूल फटने लगता है। आई मीन ब्रो लिटरली एक रैंडम एस बंदी तुम्हारे स्कूल में आई, उसने तुम्हारे स्कूल के अंदर हर जगह बॉम्ब लगा दी और वो बॉम्ब फाड़ के निकल भी गई। सिक्योरिटी कहाँ है? कोई रैंडम बंदी तुम्हारे स्कूल के अंदर ऐसे कैसे घुस गई भाई? हमारे स्कूल के अंदर तो हमको मेरे को खुद को घुसने नहीं देते थे, बोलो बोलो तो भाई आईडी कार्ड दिखा। लाइक ब्रो एक रैंडम बंदी तुम्हारे स्कूल में घुस गई। मुझे मेरा स्कूल का जो वॉचमैन अंकल होते थे वो मुझे मेरे स्कूल में नहीं घुसने देते, बोले भाई तेरा आईडी कार्ड नहीं तू स्कूल में नहीं घुस सकता, जबकि मैं रोज उनके साथ बैठ के चाय पीता था भाई, मुझे नहीं घुसने दिया उन्होंने मेरे स्कूल में, और ये रैंडम बंदी स्कूल में घुस के बॉम्ब लगा के बॉम्ब फोड़ रही है, कमाल है भाई। वेल इसके बाद यहाँ पे हर जगह बॉम्ब वॉम्ब फूट चुके होते हैं और यूकी और यूनो दोनों एक साथ बैठे होते हैं। यहाँ पे यूकी की हालत खराब होती है, यूनो उसको बोलते हैं तुम टेंशन मत लो, हम उस बंदी को मारेंगे। तो ये सुन के ये यूकी बोलते हैं कि है यूनो तुम्हारे लिए किसी को मारना इतना आसान कैसे है? तो वो बोलती है बस तुम आराम से देखो। और हमें दिखाते हैं कि स्कूल के अंदर बहुत बच्चों के ऊपर पत्थर वत्थर गिरे होते हैं और वो सब खत्म हो चुके होते हैं। ये देख के मुझे बहुत बुरा लगा। आई मीन ये बच्चों की गलती क्या थी भाई, वो तो पढ़ाई करने आए थे लेकिन उनको तुमने मार दिया क्योंकि तुम्हें एक रैंडम एस गेम खेलना और भगवान बनना है। उसी वक्त यूकी यूनो को बोलता है यूनो प्लीज मुझे प्रोटेक्ट करो। तो ये सुन के यूनो बोलती है अरे यही तो मैं सुनना चाहती थी, तुम टेंशन मत लो। ऐसा बोल के लोग वापस से किस करते हैं। आई मीन डूड, तुम्हारे आसपास बहुत सारे बच्चे खत्म हो चुके हैं लेकिन नहीं, तुम लोग को तो यहाँ पे भी किस करना है। ठरकपना देख रहे हो तुम लोग इनका। वेल इसके बाद ये लोग स्कूल के बाहर जाने ही वाले होते हैं, तभी हमें दिखाते हैं कि पर्पल गर्ल यहाँ पे लाउड स्पीकर लेके बोलती है ओए सुनो सुनो सुनो, तुम्हारे स्कूल के अंदर मैंने हर जगह बॉम्ब लगा दिया है और अगर तुम लोग हल्का सा भी हिले तो मोशन सेंसर एक्टिवेट होगा और सारे के सारे बॉम्ब फटेंगे। तो एक चीज और, आराम से तुम लोग अंदर बैठे रहो, मैं यहाँ पे एक बंदे को ढूंढने के लिए आई हूँ और मैं उसे पकड़ के यहाँ से निकल जाऊंगी। तभी ये सब देख के हमारे यूनो और यूकी यहाँ पे छुप छुप के आगे बढ़ रहे होते हैं और यूनो एकदम से ब्लश कर रही होती है, वो एक मिरर का टुकड़ा उठा के देख रही होती है कि सारे के सारे बच्चे फंसे हुए हैं और उनको कैसे निकलना है। फिर वो बोलते हैं तुम्हारा जो डायरी है वो हमें रास्ता बताएगा, तो हमें चुपचाप यहाँ से निकलना है। ये लोग ऐसे चुपचाप आगे बढ़ रहे होते हैं और देखते हैं कि इनको कहाँ से निकलना है, कहाँ से जाना है। यूनो और यूकी यहाँ पे बैठ के अपना प्लानिंग कर रहे होते हैं, सोचते हैं कि इनको कौन सा रूट लेना है। तभी उनको ये मालूम पड़ता है क्लास नंबर टू सी फटने वाला है रिमोट की वजह से। और ये देख के यू यूकी नीचे गिरता है और यूनो उसको कूद के बाहर निकालती है और बोलते हैं अरे ये फट गया। फिर उनको मालूम पड़ता है नेक्स्ट और बॉम्ब फटने वाले, फिर लोग सब बॉम्ब से बच बच के भाग रहे होते हैं और हर जगह स्कूल में तबाही मच रही होती है। मीनवाइल ये बंदी आराम से उसके डायरी में देख देख के इनके ऊपर हमला कर रही होती है। यूनो और यूकी यहाँ से बच बच के भाग रहे होते हैं, तभी लोग देखते हैं कि इनके पीछे से वापस से दीवार टूट रही होती है और एक और बॉम्ब फटता है जिसमें बहुत बड़ा अटैक होता है, लेकिन यूकी को कुछ नहीं होता। वेल वो कहता है कि अब हम करें क्या, हमें क्या करना चाहिए, अभी हम लोग को हर जगह से ऑब्जर्व कर रही है, हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। तभी हमारी यूनो कहती है कि यूकी सुनो, हमें एक काम करना चाहिए, हमें हमारे दोस्तों के पास जाके उनसे मिलना चाहिए, वो लोग हमारे दोस्त और वो लोग हमारी हेल्प करेंगे, है ना। तो हम जाएंगे उनके पास और उन सबसे बातें बातें करेंगे। और मेरे डायरी में तो सब कुछ लिखा हुआ है कि तुम कभी कहाँ पे रहोगे, तुम कोई टेंशन लेने की जरूरत है ही नहीं, समझे। तो ये सब देख के लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे यूकी एकदम से उदास होकर बैठा होता है, वो बोलता है मुझे मेरे दोस्तों के साथ खेलना था, मुझे उनका टाइम स्पेंड करना था, लेकिन मैं करूँ क्या, मैं यहाँ पे फंस चुका हूँ। प्लस मुझे चाहता था कि मैं टीचर लोग मेरी तारीफ करें, लेकिन मैं हमेशा अकेला रहता हूँ, मैं दूर से हर चीज ऑब्जर्व करता हूँ। मैंने मेरी डायरी में मेरे खुद के बारे में लिखा ही नहीं, तो मुझे नहीं पता कि मुझे कहाँ जाना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। मेरी डायरी मुझे मेरे बारे में ही नहीं बताती है, वो सिर्फ ये बताती है कि मैंने क्या देखा, लेकिन मुझे कैसा फील हो वो तो कभी बताती ही नहीं है। तभी यूनो कहती है यूकी सुनो, तुम टेंशन मत लो, तुम और मैं साथ में इसको सॉल्व करेंगे। मीनवाइल यहाँ पे बाहर पुलिस वाले भी आ चुके होते हैं और तभी जो पुलिस वाला होता है वो सिगरेट पीते पीते कहता है तुम टेंशन मत लो, मुझे पता ही क्या होने वाला है। और वो अपने फोन में देख रहा था, तो मुझे लग रहा है कि हाँ हमें ये तक मालूम पड़ता है कि उसके फोन में भी एक डायरी होती है, तो ये पुलिस वाला भी एक डायरी यूजर है और वो कहता है कि उसने हर जगह पे बॉम्ब लगा के रखे। और एक चीज, अगर हमने इस बंदी को अभी रोका तो ये तो कंफर्म हो चुका है कि ये बंदे के पास भी एक फ्यूचर डायरी है, मतलब ये भी एक प्लेयर है। और ये अपने डायरी में चेक करता है तो इसको ये मालूम पड़ता है कि अगर इन लोगों ने उस अजीब सी लड़की को रोक दिया या उसको मार दिया तो उसका जो हार्ट है वो एक डेटोनेटर के साथ कनेक्टेड है, तो अगर उसका हार्ट पंप होना रुक गया तो पूरा स्कूल अपने आप उड़ जाएगा। आई मीन ब्रो, ये बंदी को लोग मार भी नहीं सकते। अब तो स्टोरी में बहुत मजा आ रहा है। बाय द वे अगर वीडियो में मजा आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो कि अब मैं ऐसे वीडियोस बहुत जल्दी जल्दी अपलोड करने वाला हूँ। वेल इसके बाद हमें दिखाते हैं कि हमारे हीरोज छुप छुप के जा रहे होते हैं उनके स्कूल में बच बच के, और वो लोग धीरे धीरे आगे बढ़ रहे होते हैं। तभी हमारा यूकी हल्का सा खड़ा होता है, आगे जाता है अपने दोस्तों के पास तभी हमें ये मालूम पड़ता है कि उसके दोस्त को पकड़ लेते हैं और वो लोग धर लेते हैं उसको। तभी उसको ये मालूम पड़ता है, उसके डायरी में लिख के आता है कि इस बंदी ने प्लान किया होता है कि अगर इसके सारे के सारे दोस्त लोग मिलकर इसको पकड़ के बाहर निकाल देंगे तो वो सब बच्चों को छोड़ देगी। वो कहती है कि देखो मेरी दुश्मनी तुम्हारे साथ नहीं है, मेरी दुश्मनी यूकी के साथ, तुम लोग उसको पकड़ के मेरे पास लेके आओ और मैं तुम सबको छोड़ दूंगी। तो ये सब सुन के ये लोग यूकी को नीचे लेके जाते हैं उस लड़की के पास और यूकी यहाँ पे रो रहा होता है। वो कहता है कि मैंने तुम सब पे यकीन किया था कि तुम लोग मेरे दोस्त हो, तुम लोग मेरा साथ दोगे, लेकिन तुम लोग मुझे यहाँ पे ला दिए मरने के लिए, कैसे दोस्त हो तुम लोग मेरे, ऐसे बोल के यूकी रो रहा होता है। और यहाँ पे यूनो तक को बुरा लगता है क्योंकि ये उसका प्लान था कि उसको यूकी को उसके दोस्तों के पास लेके जाना। तभी वो कहती है तुम सब लोग बेकार हो, तुम लोग की वजह से मेरा यूकी मरने वाला है, मैं तुम लोग को नहीं छोड़ूंगी। और तुम लोगों ने ऐसा देखा कि मैंने यूकी से झूठ कहा, नहीं नहीं नहीं, ऐसे बोल के अपना सर फोड़ रही होती है। मीनवाइल यहाँ पे हमें ये मालूम पड़ता है यूनो गुस्सा होती है और वो स्कूल में भागना स्टार्ट कर देती है क्योंकि अभी मोशन सेंसर चालू हो चुके होते हैं। और वो बोलती है अगर तुम लोग यूकी को मरने दोगे तो मैं तुम लोग को भी मरवा दूंगी, ऐसे बोल के भाग रही होती है। तो इस वजह से बहुत लोग को बम फट रहे होते हैं। तभी हमें ये मालूम पड़ता है कि ये बंदी खुद शॉक होती है कि भाई यूनो ऐसा क्यों कर रही है। मीनवाइल यूकी बोलता है यूनो रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, मुझे मरने दो, मैं कुछ नहीं कर सकता, ऐसा बोल के यूकी यहाँ पे जमीन पे गिर के रोने वाला होता है। लेकिन यूनो वहां पे भाग रही होती है। इतने में यहाँ पे ये बंदी बोलती है बस दस मिनट और, और दस मिनट के बाद स्कूल के अंदर के सारे के सारे बम फटने वाले हैं, मैंने वो टाइमर लगा के रखा है, समझे ना यूकी, ये मेरा ग्रैंड फिनाले होने वाला है। उतने में इस बंदी को एक गोली पड़ती है सामने से और उसका कान हल्का सा कट जाता है और ये गोली मारी मारी होती है पुलिस वाले ने। पुलिस वाले यहाँ पे आके बोलते हैं ओए फर्स्ट कैसा है, मैं भी एक डायरी यूजर हूँ तो टेंशन मतलब मैं तेरे साइड पे हूँ, ठीक है, अब तू मुझे नंबर फोर्थ बोल सकता है। और वो अपनी डायरी उसको दिखाता है जो कि होती है इन्वेस्टिगेशन डायरी, जिसमें उसे हर एक क्रिमिनल के बारे में हर एक चीज मालूम पड़ रही होती है। तो वो बोलता है कि अब मुझे गॉड ने यहाँ पे भेजा और मुझे गॉड बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे तो सिर्फ क्रिमिनल्स को पकड़ना पसंद है, इसलिए मैं इस बंदी को पकड़ूंगा। तो ये सब देख के पिंक गर्ल पर्पल गर्ल बोलती है कि ओए तू मुझे पकड़ेगा, तुझे लगता भी है कि मैं कौन हूँ, अगर तू मुझे पकड़ने की ट्राई भी किया तो ये पूरा पूरा स्कूल फट जाएगा। ये देख के वो अपने डेटोनेटर को ऊपर लेते बोलते तू मुझे गोली मार, मैं ये बटन दबा दूंगी। उतने में यूकी को देख के हमारा पुलिस वाला बोलता है ओए यूकी तुझे मरना पड़ेगा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि भाई बाकी बच्चे ना मरे, सिर्फ तू अकेला मरे, मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरी गलती नहीं है, ठीक है बाय बाय। ये सुन के यूकी वापस से उदास होकर जमीन पर गिरता है, बोलता है मेरी तो नसीब ही खराब है भाई, मुझे लगा कि मैं जिंदगी जी सकता हूँ लेकिन ना भाई मेरा तो जी जीज हो गया, सब लोग मुझसे दूर ही भागते हैं, मेरे को तो कुछ कर ही नहीं सकता, प्लीज तुम मुझे फटाफट मारो। लेकिन उतने में यहाँ से यूनो दीवार तोड़ के कूदती है, आई मीन खिड़की तोड़ के, और वो इस पर्पल गर्ल के ऊपर हमला करती है, लेकिन पर्पल गर्ल उसको एक लात मार के दूर फेंकती है। ये सब देख के ये लोग मौके का फायदा उठाते हैं और हमारा पुलिस वाला बोलते हुए ये मौके का फायदा उठाओ और यहाँ से भाग, मैं इस नाइन्थ वाली बंदी को मारने वाला हूँ, तुम लोग यहाँ से फट से निकलो। तो ये देख के यूनो और यूकी दोनों दोनों यहाँ से भाग रहे होते हैं। यूकी यहाँ से फटफट भागता है और वो बोलती है अरे तुम माइन के डॉज कर रहे हो। असल में माइन वो ऐसे डॉज कर पाता है क्योंकि उसको यूकी बोल रही होती है कि ओए Yuki left right right left left, क्योंकि वो उसकी डायरी में देख रही होती है, तो वो उन सब माइन को डॉज करके भाग रहा होता है। इतने पर्पल गर्ल यहाँ पे आती है, डेटोनेटर को उठा के दबाने वाली होती है, तब तक स्कूल के सारे बच्चे उसके ऊपर बुक फेंकना स्टार्ट करते हैं, बोलते ओए यूकी जा उसे मार, यूकी उसे मार, यूकी उसे मार, हम तुझे सपोर्ट करते। इतने में वो बॉम्ब फोड़ते और यूकी अपने जेब में से एक डार्ट निकालता है और डार्ट फेंक के मारता है उसके फोन के ऊपर। वो बंदी अपने फोन को हटाती है और ये डार्ट उसके आंखों में लगता है और उसकी आंख फट जाती है। इसके बाद पुलिस वाला इसके बाद जाता है और बोलता है कि ओए नंबर नाइन तू हार चुकी है। इतने में नंबर नाइन अपने आसपास बम फोड़ती है और एक बाइक पता नहीं कहाँ अपने जेब से निकालती है और उड़ के यहाँ से निकलती है, बोलती है।
मेरी डायरी का नाम है एस्केप डायरी और इसकी मदद से मैं कहीं से भी निकल सकती हूँ। इसके बाद वो यहाँ से निकलती है। फिर स्कूल के बाद सारे के सारे बच्चे यहाँ से भग चुके होते हैं और पुलिस वाला यूकी और यूनो से बात करता है, कहता है कि सुनो, हम तीनों को एक ग्रुप बनाना चाहिए और मैं तुम लोग की हेल्प करूंगा, मैं तुम लोग को नहीं मारने वाला हूँ क्योंकि मुझे गॉड बनने में कोई उम्मीद नहीं है, आ जाओ। ये देख के यूनो अपने फोन में चेक करे तो उसको ये मालूम पड़ता है कि असल में ये अलायंस एक अच्छा अलायंस है और उसको उसके फोन में हैप्पी एंडिंग मिलता है। इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारे हीरोज एक अम्यूजमेंट पार्क में गए होते हैं जहां पे बहुत सारे राइड्स होते हैं। ये लोग इन सब राइड्स को कर रहे होते हैं और हमें दिखाते हैं कि हमारा हीरो ऐसे ही बैठा होता है और सोच होता है भाई आसमान कितना नीला है। आई मीन ब्रो, आसमान हमेशा से नीले रंग का ही दिखता है इंसानों को। इसका ये मतलब नहीं कि तू आज यहाँ पे बैठ के सोचता रहेगा इस चीज के बारे में। तभी उसकी वो गर्लफ्रेंड यहाँ पे आती है, उसके लिए आइसक्रीम लेकर बोलते हैं कि हम साथ में आइसक्रीम खाएंगे, ये लो। फिर ये लोग आइसक्रीम खाते हैं, वो कहते हैं चलो अभी हम रोलर कोस्टर पे जाएंगे। फिर ये लोग यहाँ पे मस्त उसको खींच के लेके जाती है रोलर कोस्टर पे। हमें अगले सीन में दिखाते हैं कहीं पे जंग छिड़ी होती है जहां पे एक छोटी बच्ची रो रही होती है, यहाँ पे बहुत सारे लोग खत्म हो चुके होते हैं। ये छोटी बच्ची कोई और नहीं नंबर नाइन्थ होती है जिसकी आंख फट चुकी होती है। वेल, हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि पुलिस स्टेशन में हमारे दोनों के दोनों हीरोज गए होते हैं अपना अपना फ्यूचर के बारे में बात करने के लिए और फ्यूचर डायरी के बारे में बात करने के लिए। पुलिस वाला उनसे कहता है, बोलता है कि देखो अभी हमें ये बात पता चली कि तुम्हारे पास डायरी है, मेरे पास डायरी और तुम्हारे जो सर थे उनके पास डायरी थी। टोटल हमें पांच लोग पता है डायरी वाले। वेल, उसमें तुम्हारे जो सर थे वो तो खत्म हो चुके हैं, नंबर नाइन्थ इस वक्त भाग चुकी है, उसकी आंख फट चुकी है और बाकी सात लोग कौन है हमें उनके बारे में कुछ नहीं पता, लेकिन हमें उन्हें ढूंढना है और अपने आप को सर्वाइव करवाना है इस गेम में। वेल, वो लोग कहते हैं कि नंबर नाइन के पास जो डायरी थी उसका नाम है एस्केप डायरी, उसमें से उसके हेल्प से वो हमेशा निकल के जा सकती है और वो ये कैसे करती है हमें नहीं पता। तो अब तुम लोग एक काम करो, तुम लोग सामने वो अम्यूजमेंट पार्क में जाओ और वहां पे एक दिन टाइम पास करो और फिगर आउट करो कि तुम लोग कैसे उससे बच सकते हो। फिर ये लोग यहाँ पे घूम रहे होते हैं, रोलर कोस्टर में जाते हैं, उसके बाद आगे निकलते हैं, मल्टीपल राइड्स करते रहते हैं और हमारा हीरो एकदम से थक चुका होता है, लेकिन उसकी गर्लफ्रेंड एकदम फुल फॉर्म में रहती है। वो उससे कहती है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं हमेशा तुम्हारे साथ ही रहूंगी। फिर वो हमारे हीरो के लिए सैंडविच लेके आती है और लेके आती है जूस, कहती है कि हम लोग एक ही ग्लास से जूस पियेंगे और इसको हाफ हाफ शेयर करेंगे। वेल, ये दोनों के दोनों स्ट्रॉ ये लोग पानी में डालते हैं जूस में और ये लोग पीना स्टार्ट करते हैं, लेकिन हमारे हीरो को जूस आता ही नहीं है क्योंकि हमारी पिंक गर्ल ने दोनों के दोनों स्ट्रॉ को कनेक्ट किया होता है और ये लोग एक दूसरे की सांस को खींच रहे होते हैं। Like what what is that भाई। इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि रात के टाइम पे बहुत सारे लोग गाड़ी में चेकिंग वेकिंग कर रहे होते हैं नंबर नाइन को ढूंढने के लिए और नंबर नाइन अपनी जान बचा बचा के भाग रही होती है। वो हर जगह छुप छुप के निकल रही होती है, सोचती है कि अब वो क्या करे सर्वाइवल गेम में जीने के लिए। वो हर जगह छुप छुप के जाती है और उसके फोन को यूज करती है एस्केप करने के लिए क्योंकि उसके पास एस्केप डायरी होती है। लोग उसका पीछा करते हैं लेकिन वो भाग के जा रही होती है। उतने में हमें दिखाते हैं कि एक आदमी जिसका चेहरा इन लोगों ने छुपा के रखा होता है वो भी उसे फॉलो कर रहा होता है और उसके पास जो डायरी होती है वो एक रिकॉर्ड के फॉर्म में होती है। मीनवाइल हमारे हीरोज यहाँ पे हॉन्टेड हाउस में घूम रहे होते हैं। भाई ये लोग तो पिकनिक मना रहे, लिटरली डेट पे गए हैं और यहाँ बाहर नंबर नाइन्थ अपनी जान बचा रही है। आई मीन डूड क्या हो रहा है यहाँ पे। वेल, यहाँ पे डरावनी डरावनी चीजें आती है और हमारी गर्लफ्रेंड हमारे हीरो को जोर से हग करके रखती है। ये लोग आगे आगे बढ़ते हैं और हमारी गर्लफ्रेंड बहुत खुश रहती है अपने हीरो के साथ चिपक के और हमारा हीरो भी बहुत खुश रहता है। वो लोग जाते हैं रोलर कोस्टर पे, मल्टीपल राइड्स पे और यहाँ वहां घूम रहे होते हैं, लिटरली लोग डेट पे होते हैं। फिर ये लोग जाते हैं पूल में और पूल में घुसने के बाद हमारा हीरो बहुत शर्मा रहा होता है, कहता है कि भाई मैं चड्डी में हूँ, मुझे बहुत शर्म आ रहा है, लेकिन उसकी गर्लफ्रेंड उसको खींच के पानी में लेके जाती है। ये लोग पानी में तैर रहे होते हैं तभी वो बोलते हैं कि अरे उसको बहुत अनकंफर्टेबल फील हो रहा है। फिर हमारा हीरो बोलता है कि क्या हुआ। तभी पिंगल कहते हैं कि गलती से मेरा जो टॉप था ना वो पानी में बह चुका है और अब तुम कहाँ जा रहे हो, तुम मेरे साथ रुको, अगर तुम यहाँ चले गए तो लोग मुझे देख लेंगे। वेल, इतने में यहाँ पे एक लाइफ गार्ड आती है, वो आगे जाती है और हमारे हीरो के लिए उसकी गर्लफ्रेंड का टॉप लेके आती है। इतने में गर्लफ्रेंड को एक धक्का लगता है और वो हमारे हीरो को हक करे। तो हमारा हीरो बोलते है अरे अब मैं क्या करूं? वो कहते हैं कि तुम हिलो मत, अगर तुम हिल गए तो मुझे मेरे टॉप के बगैर लोग देख लेंगे, जो कि बहुत गंदी बात है। इतने में यहाँ पे हमारी गर्लफ्रेंड को उसका टॉप मिल जाता है, वो अपना टॉप पहनती है और हम हमारा हीरो पानी में तैरते तैरते आगे निकल जाता है। मीनवाइल इन लोग का जब डेट खत्म होता है तो ये लोग अपने रास्ते आगे बढ़ रहे होते हैं। तभी हमारी गर्लफ्रेंड कहती है क्यों ना हम लोग ऊपर उस जायंट व्हील में जाके बैठे और अपने बात फ्यूचर के बारे में बात करें। लोग जायंट व्हील में बैठे होते हैं, हमारा हीरो बाहर देख रहा होता है, गर्लफ्रेंड भी बाहर देख रही होती है। तभी वो कहते हैं कितना ब्यूटीफुल है ना ये एरिया। तभी हमारा हीरो कहता है कि हाँ बट तुम हमेशा मेरा पीछा क्यों करती रहती हो, तुम्हें मैं इतना पसंद क्यों हूँ? तो ये सब सुन के गर्लफ्रेंड कहते हैं कि है मुझे तुम पसंद हो क्योंकि तुम मेरे लिए बहुत स्पेशल हो वगैरह वगैरह। ये लोग अपनी प्यार भरी बातें करते हैं। यहाँ पे लोग कहते हैं कि तुमने मुझसे एक साल पहले कहा था कि तुम्हें ऊपर जाके तारे देखने हैं और मुझे वो बात बहुत पसंद आई। I mean bro tower of God चालू है, तारे क्यों देखने हैं इसे, एस्ट्रोनॉट क्यों बनना है इसे। वेल इतने में हमें ये मालूम पड़ता है कि एक साल पहले इनके स्कूल में एक इवेंट होता है जहाँ पे इन लोग को अपने फ्यूचर के बारे में लिखना होता है। तो यहाँ पे उसकी गर्लफ्रेंड ने देखा होता है कि हमारा हीरो लिख रहा होता है कि उसको ऊपर जाके तारे देखने हैं, तो वो इस चीज को मिटा रहा होता है, लेकिन वो बोलती है कि नहीं हम लोग साथ में जाएंगे और तारे देखेंगे, एक साथ रहेंगे हम लोग और इन चीजों को एक साथ करने के लिए हम लोग शादी भी कर लेंगे, क्यों ना मैं तुम्हारी वाइफ बन जाऊं। तो हमारे हीरो को लगता है कि सब जोक था, लेकिन असल में पिंक गर्ल सच में इससे बहुत प्यार करती है। फिर वो आगे बढ़ती है हमारे हीरो के पास, उसकी आंखों में देखती है और झुकती है उसको किस करने के लिए, लेकिन वो उसके फोरहेड पे किस करती है, उसको लिप्स पे किस नहीं करती। I mean bro literally hero को लगा कि उसे किस मिला, लेकिन ना no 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 kiss for you my guy. Well इसके बाद ये लोग इनका डेट कंप्लीट करके अपने रास्ते जा रहे होते हैं। फिर ये लोग एक स्टोर के बाहर खड़े होते हैं। हमारी गर्लफ्रेंड एक छाता लेकर आती है क्योंकि यहाँ पे बारिश हो रही होती है। ये लोग फिर छाते के साथ आगे निकल रहे होते हैं और हमें दिखाते हैं कि हर जगह पे पुलिस वालों का काम चालू होता है नंबर नाइन को ढूंढने के लिए। हमारे हीरो यहाँ से चुपचाप निकल रहे होते हैं। फिर हमारी जो गर्लफ्रेंड होती है वो हमारे हीरो को अपने घर लेके जाती है, कहती है कि क्यों ना तुम थोड़ा टाइम मेरे घर पे रुक जाओ, बारिश बहुत हो रही है और रात का टाइम, तो आज तुम मेरे यहाँ पे रुक जाओ। तो हीरो बोलता है ठीक है। मीनवाइल यहाँ पे पुलिस वाले भी इन लोग के ऊपर ध्यान रख रहे होते हैं, उनको ये मालूम पड़ता है कि दोनों के दोनों गर्लफ्रेंड के घर में जा रहे हैं। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारी नंबर नाइन्थ यहाँ पे अपनी जान बचा के जंगल में भाग रही होती है कि इतने में उसे एक आवाज आती है एक आदमी की, वो उससे कहते हैं ओए रुक जा, मैं तेरे साइड पे ही हूँ। ये बोलते हैं कि तुम मेरे साइड पे, ये क्या बात हो रही है? ऐसा बोल के वो हमारे नंबर नाइन्थ को पकड़ता है और उसे घसीट के यहाँ से लेके जाता है, कहता है कि अब तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हारा हेल्प करने वाला हूँ, ठीक है। मीनवाइल यहाँ पे हमारा हीरो अपने गर्लफ्रेंड के रूम में बैठा होता है और गर्लफ्रेंड आगे आके कहती है कि अरे सॉरी लाइट का बिल मैंने नहीं भरा था इसलिए यहाँ की लाइट चली गई, कि लो तुम एक एप्पल खाओ। वो बोलती तुम मुझे दो मिनट दो, मैं इस एप्पल को काट के लेके आती हूँ। ऐसा बोल के यहाँ से चुपचाप निकल लेती है। मीनवाइल हीरो भी यहाँ पे बैठा होता है, बोलता है लाइट नहीं है, एक ही एप्पल है, रुको जरा मैं सुसु करके आता हूँ। ये सुसु करने के लिए आगे बढ़ता है। मीनवाइल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ पे हमारे नंबर नाइन सो रही होती है एक घर में, जहाँ पे ये अजीब सा आदमी जिसने अपने मुंह के ऊपर एक डिब्बा रखा होता है वो कहता है कि ये पेन किलर तुम खा लो, तुम्हें अच्छा लगेगा। तो ये नंबर नाइन बोलती है ओए तू गलत इंसान को सेव कर रहा है, मैं यहाँ पे तेरे किसी काम में नहीं आने वाली हूँ, मैं यहाँ से चुपचाप गायब होने वाली हूँ। तो वो कहता है ओए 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 मैं किसी गलत इंसान को नहीं बचा रहा हूँ, मैं उसे बचा रहा हूँ जिसे मुझे बचाने की इच्छा है। वेल तुम्हारा फोन तुम्हारे पास ही है ना, अब उसे अपने पास ही रखो। फिर इस वक्त हमारी नंबर नाइन अपने फोन को चेक करते उसको देखता है कि उसके फोन में कोई भी चेंजेस नहीं आए, तो वो बोलती है ठीक है। मीनवाइल यहाँ पे हमारा हीरो चुपचाप बाथरूम ढूंढ रहा होता है अपने फोन को देख के, और वो कहता है कि अच्छा इस फोन में बाथरूम कहाँ है, बाथरूम कहाँ है, बाथरूम कहाँ है, ओ मेरे फोन में दिखा दिया कि बाथरूम आगे से राइट पे है। ऐसे बोल के वो जैसे आगे बढ़ता है तो वो देखता है कि आगे एक दीवार होती है जिसके ऊपर बहुत सारे टेप लगे होते हैं। वो बोलता है यहाँ पे इतने सारे टेप क्यों लगे, इस रूम के अंदर क्या है?
मीनवेल हमारी पिंक गर्ल उसके लिए एप्पल काट रही होती है और उसके फोन में लिखा होता है कि यूकी और यूनो एक साथ रहेंगे और उनको एक हैप्पी एंडिंग मिलने वाली है। वो खुश होती है। हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि नंबर नाइन बेहोश होकर गिर रही होती है। वो कहती है कि अबे तूने मुझे क्या खिला दिया, वो दवा में क्या था? तभी ये अजीब सा बंदा बोलता है कि हाँ दवा में क्या था, तुम्हारे फोन में देखो। तो वो अपने फोन में देख रही होती है, उसको उसके फोन में कुछ चेंजेस नहीं दिखाता। फिर वो कहती है ओए नंबर नाइन, तेरे हाथ में तेरा फोन नहीं एक लकड़ी का टुकड़ा है, तू मेरे हेलुसिनेशन में फंस चुकी है। वेल बाकी लोग कहाँ हैं? तभी हमें दिखाते हैं कि यह जो बंदा रहता है उसके चेहरे पे एक अजीब सा मास्क होता है और वो फिर जो चीज करता है वो मैं आपको नहीं दिखा सकता। वो नंबर नाइन्थ की फूटी हुई आंख को अपने उंगलियों से बाहर निकालता है। भाई ये सीन देख के मेरी रातों की नींद उड़ गई, ये मैंने क्या देख लिया भाई। वेल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारा हीरो यूकी चल के आगे बढ़ता है और वो एक रैंडम डोर के आगे आता है। मीनवाइल यहाँ पे जो हमारा पुलिस वाला होता है वो अपने फोन को चेक करता है और उसके फोन में से एक अजीब सी लाइट फ्लैश होती है। हर एक के फोन में लाइट फ्लैश होती है और सबको एक शॉक लगता है क्योंकि यूकी ने सबका फ्यूचर एक साथ चेंज कर दिया। वो इस गेट को खोलता है और जो वो अंदर देखता है वो देख के मेरा दिमाग फट गया। अंदर होती है कुछ लोगों की बॉडी और स्केलेटन। ये देख के इतना खतरनाक ये इवेंट चेंज होता है यहाँ पे कि लिटरली गॉड तक को ये महसूस होता है और गॉड के अरीना में अर्थक्वेक आ रहा होता है। यहाँ पे छोटी बच्ची भी कहती है ये सब क्या हो रहा है, और गॉड कहता है कि यूकी ने लिटरली वो वाला रूम खोल दिया और उसने पूरा का पूरा फ्यूचर चेंज कर दिया है और अब बारह के बारह लोगों का फ्यूचर चेंज होने वाला है। हर एक चीज बदलने वाली है और अभी असली गेम भी शुरू होगा। मैंने सही किया तुम्हें चूज करके यूकी। और तभी यहाँ पे पीछे से यूनो आती है और कहती है यूकी तुमने ऐसा क्यों किया, हम लोग का फ्यूचर कितना अच्छा चल रहा था, हमें हैप्पी एंडिंग मिलने वाली थी, पर तुम्हें यहाँ पे आके वो डोर खोलना ही था ना। अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि हमारा हीरो अपनी जान बचा के भाग रहा होता है। उसे डर लग रहा होता है कि अब यूकी क्या करेगा, वो यूनो से कैसे बचेगा। वो अपने घर में पहुंचता है, अपना डोर लॉक करता है और वो लंबी लंबी सांसें लेता है। लिटरली उसकी सांस अटक चुकी होती है। वो बोलता है कि मैंने यूनो के घर पे क्या देखा, क्या वो रियल लोगों की बॉडी थी, क्या था वो सब, किसकी बॉडी थी? और इतने में हमें ये मालूम पड़ता है कि यूनो उसके डोर के पीछे खड़ी होती है, बोलती है यूकी मेरे प्यारे पूकी गुड नाइट। भाई ये anime इतना खतरनाक होते जा रहा है कि मैं आप लोग को क्या बताऊं। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारा हीरो यूकी अभी भी सोच रहा होता है कि उसने यूनो के घर पे वो सब क्या देखा था और वो अपने रूम में चद्दर उड़ के एकदम डर के बैठा होता है और कहता है क्या यूनो ने उन लोग को खत्म कर दिया? अगर उसने उन लोग को खत्म किया तो वो लोग थे कौन? और अगर वो किसी भी इंसान को ऐसे खत्म करके अपने घर में रख सकती है तो क्या इसका ये मतलब है कि वो मुझे भी खत्म कर देगी? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मुझे क्या करना चाहिए, एकदम से डरा हुआ हूं मैं। ऐसा बोल के यहाँ पे शांति से बैठा होता है और सोच रहा होता है कि उसे क्या करना चाहिए। वो सोचता है कि ये बात उसको पुलिस को बतानी चाहिए, लेकिन तभी उसको मेल आता है जो कि होता है यूनो की तरफ से और उसमें लिखा होता है कि अगर तुमने किसी को भी कुछ बताया तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। तुम किसे फोन लगा रहे हो, क्या तुम किसी को मेरी बात बताने वाले हो? ये सब सुन के वो यूकी और डर जाता है और वो शांति से बैठा रहता है और सोचता है कि उसे और क्या करना चाहिए। वो अपने सारे रास्ते सोच रहा होता है कि वो कहां से निकल सकता है, कहां से नहीं निकल सकता। वेल इसके बाद अगले दिन सुबह होती है, वो अपने नींद से उठता है और जैसे ही उसको फोन लगता है तो वो देखता है कि पुलिस वाले अंकल का फोन होता है। वो उसके डोर पे कब से घंटी बजा रहे होते हैं। वो फटाक से भाग के आता है, डोर खोलता है, बोलता है पुलिस वाले अंकल मुझे आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बतानी है। लेकिन तभी अंकल कहते हैं कि वो हमारे साथ यूनो गासाई भी है। तो वो कहता है ये देख के वो थोड़ा और डर जाता है और फिर पुलिस वाले अंकल उसको अपनी कार में बैठाते हैं यूनो के साथ। यूनो यहाँ पे ब्लश कर रही होती है, आई मीन ब्रफ, बंदे ने ब्रश नहीं किया और उसकी बंदी ब्लश कर रही है, क्या हो रहा है ये सब। वेल, यहाँ पे लोग बातें करते हैं कैसे इन लोगों ने इन्वेस्टिगेशन किया है और इनको ये मालूम पड़ा कि नंबर नाइन्थ असल में इस वक्त कहाँ पे है। वो एक श्राइन के अंदर बंद है जहां पे इन लोग को दो लोग की हेल्प लगी क्योंकि नंबर नाइन्थ का किडनैप हो चुका है और उसको किडनैप किसने किया वो इनको नहीं पता।
लेकिन हाँ उनको उनके इन्फॉर्मेशन मिले कि उन लोग को नंबर नाइन्थ को एक श्राइन के अंदर रखा गया। तो जैसे वो लोग श्राइन के पास पहुंचे तो देखते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे लोग वहाँ की जो मेडन होती है उसकी पूजा करने के लिए आए होते हैं। तभी पुलिस वाले अंकल वहाँ पे एक लड़की को कहते हैं कि ओए मुझे तुम्हारी मेडन से मिलना है, क्या हम जा सकते हैं अंदर? तो वो कहती है कि रुको मुझे बात करने दो। मीनवाइल यहाँ पे हमारा हीरो एक मेंढक को देख के पता नहीं क्या सोच रहा होता है, वो मेंढक को उठाता है, बोलता है अब मैं करूँ क्या ऐसा। तभी यूनो उसके पीछे आती है और उसको वहां पे देख के वो मेंढक को छोड़ देता है। मीनवाइल हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि जो इनकी मेडन होती है वो मेडन अपने रूम में बैठी होती है और एक स्क्रोल को देख के बोलती है आह तो तुम यहाँ पे आ गए यूकी। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि छोटी बच्ची यहाँ पे आती है, इन लोग को अजीब से कपड़े पहनाती है जो कि I think कि जापान के किसी ट्रेडिशन का हिस्सा होता है, और कहती है कि तुम्हें ये सब पहन के चलना पड़ेगा, मेडन तुमसे मिलना चाहती है। जैसे ये लोग मेडन से मिलने के लिए आगे बढ़ते हैं तभी उनकी जो मेडन होती है वो कहती है अरे यूकी तो बड़ा क्यूट है यार, और उसके साथ वो लड़की कौन है? तो मुझे लगता है कि इस बंदी को हर एक चीज दिख रहा होता है अपने रूम में बैठे बैठे। फिर ये लोग अंदर जाते हैं मेडन के रूम में, तो वहां देखते हैं कि वहां पे बहुत सारे लोग उनकी पूजा करने के लिए बैठे होते हैं। ये लोग भी यहाँ पे बैठ जाते हैं उनके सामने रिस्पेक्ट पे करने के लिए। और ये सब देख के यूकी का हवा, हवा बहुत टाइट होता है, वो बोलता है अरे ये एक जेल के अंदर क्यों बंद है? तभी उनकी मेडन बाहर आती है, बोलती है मेरा नाम है सुबाशा और मैं यहाँ पे तुम लोग से बात करने आई हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगा तुम लोग से मिलके। फिर वो कहती यूकी क्या तुम मेरे पास आ सकते हो, मेरी नजरें थोड़ी कमजोर है तो मुझे दूर का दिखता नहीं, तो मुझे तुम्हें मेरे अपने पास से देखना है। तो यूकी बोलता है ठीक है। फिर वो अपने स्क्रोल को खोलती है और कहती है मेरे स्क्रोल के अंदर मुझे सारे के सारे फ्यूचर इवेंट्स दिखते हैं मेरे आसपास के, ये मेरी फ्यूचर डायरी है। तो इसका ये मतलब है कि इसके पास क्लियर वोरेंस की डायरी है। आई मीन मैंने वो वर्ड की वाट लगा दिया बोल के, बट ठीक है। और ये भी कहते हैं ये है नंबर सिक्स और ये खुद डायरी यूजर है। ये सुन के पुलिस वाले को टेंशन होता है, वो बोलते हैं अरे बाप रे हम कहाँ फंस गए। तभी वो कहता है कि अब मैं यहाँ से बाहर कैसे निकलूं। तो ये आंटी कहती है कि तुम टेंशन मत लो, मैं यहाँ पे तुम लोग के ऊपर हमला करने नहीं आया हूँ। यूकी यहाँ पे अपने चिकन वाले पोजीशन में बैठ चुका था, बोलते प्लीज मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। फिर वो कहती है कि मुझे खुद को गॉड बनने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है, मैं तो बस अपनी जिंदगी नॉर्मली जीना चाहती हूँ, मैं यहाँ पे प्रिजन में फंसी हुई हूँ एक तरह से। वो कहती है कि देखो मेरे खुद के स्क्रोल पे एक डेड एंड आ चुका है और मुझे पता है कि मुझे इससे कैसे बचना है। तुम यूकी तुमने अपने डेड एंड को बहुत बार निकाल दिया, तो तुम मुझे बताओ कि मैं इस डेड एंड से कैसे बचूंगी। तुम्हें बस मेरा प्रोटेक्शन करना है और इसके बदले मैं तुम्हें नंबर नाइन्थ का लोकेशन दे दूंगी, वो कहाँ पे है, क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही, सब तुम्हें मिल जाएगा, लेकिन तुम्हें मुझे प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। ये सब देख के यूकी बोलता है कि हाँ ये सब मैं कैसे करूं। और यूनो यहाँ पे गुस्सा होती है, कहती है कि नहीं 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 यूकी तुम्हें प्रोटेक्ट नहीं करेगा। वेल, इसके बाद हमें दिखाते हैं कि शाम का टाइम हो चुका होता है, यहाँ पे दो तीन लड़कियां आती है एक बेड लेके और वो उनकी मेडन को बेड देती है। मीनवाइल यहाँ पे यूकी बैठ के बातें कर रहा होता है नंबर सिक्स के साथ और बाहर हमारी यूनो और तो पुलिस वाले बातें कर रहे होते हैं। तभी यूकी बोलता है कि मैं इस बंदी को ट्रस्ट कर सकता हूँ कि नहीं, अपने मन में सोच रहा हूँ। तभी वो कहती है कि देखो मेरा ये जो डायरी है ये मुझे मेरे आसपास के लोगों के बारे में बताता है और उनका फ्यूचर बताता है, और तो और मेरे पास वुमन का इंट्यूशन भी है। मीनवाइल यहाँ पे हमारी जो यूनो होती है वो अपने फोन में चेक कर रही होती है, तो उसको ये मालूम पड़ता है कि असल में जो नंबर सिक्स है वो उसके बारे में बेइज्जती कर रही है यूकी के सामने, और ये सब सुन के यूनो को बहुत गुस्सा आता है। वेल हमें अगले सीन में मालूम पड़ता है यूकी की डायरी चेंज होती है और उसी वक्त यहाँ पे जो इसका बेड होता है उसमें आग लग जाती है। ये देख के यूकी टेंशन में आता है, बोलते हैं अरे बाप रे यहाँ पे आग कैसे लग गई, तो शायद किसी ने उसके बेड के अंदर कुछ तो फायर एक्सप्लोसिव लगा के रखे थे। यहाँ पे आसपास के लोग आते हैं, बोलते हैं कि हमें इस आग को बुझाना पड़ेगा, जल्दी सब लोग यहाँ पे आओ। इतने में एक बंदा आता है जो नशे में होता है और वो इसमें पानी डालने की जगह पेट्रोल डालता है और बोलता है अरे बाप रे ये क्या हो रहा है, मैंने इसमें पेट्रोल कैसे डाल दिया। तो इस बंदे को कोई ना कोई तो कंट्रोल कर रहा है। मीनवाइल अगले ही सीन में दूसरा एक बंदा आके इस टकलू अंकल को मार देता है। आई मीन यहाँ पे ये क्या जंग छिड़ गई है भाई। और ये सब देख के सब लोग टेंशन में आते हैं। बहुत सारे लोग ज़ॉम्बी बन के अंदर आते हैं और यहाँ पे लोगों के ऊपर हमला करते रहते हैं, एक दूसरे को मार रहे होते हैं लोग। और ये सब देख के यूकी एकदम टेंशन में आता है। वो बोलते हैं सब हो क्या रहा है, सब लोग झगड़ा क्यों कर रहे हैं। और मीनवाइल यहाँ पे नंबर सिक्स अंदर आराम कर रही होती है। तो यूकी बोलते हैं मैंने इससे वादा किया था कि मैं इसको बचाऊंगा, ऐसा बोल के वो अंदर जा रहा होता है। तभी उसको यूनो रोकती है, कहते हैं यूकी तुम क्या कर रहे हो, तुम्हें वहां नहीं जाना चाहिए, वो एक ट्रैप है, वो तुम्हें फंसा रही है, यूकी तुम मेरे साथ रहो, आ जाओ, अगर तुमने ऐसा किया तो तुम खत्म हो सकते हो। तभी यूकी बोलते हैं मुझे नहीं पता मैं किसे ट्रस्ट करूं, लेकिन मैंने उससे वादा किया था कि मैं उसे मरने नहीं दूंगा। वो बोलते हैं कि अगर मैं तुम्हारे पास आया तो तुम भी मुझे मार दोगे, है ना, जैसे तुमने उन लोग को तुम तुम्हारे घर में मार के रखा है, मुझे नहीं पता कि तुम कौन हो और क्या कर रहे हो, लेकिन मैं तुम्हें ट्रस्ट नहीं कर सकता। ऐसा बोल के यूकी यहाँ से निकलता है। और यूनो इस सीन में बहुत रोती है और ये सीन देख के मुझे खुद को बहुत बुरा लगा। आई मीन मुझे नहीं पता कि इसकी स्टोरी में क्या हो रहा है, लेकिन यूनो को ऐसे देख के मुझे बुरा लगा। मीनवाइल यहाँ पे हमारा यूकी भाग भाग के अंदर जाता है, गेट तोड़ता है और अंदर घुसता है। जैसे वो इस केज के अंदर घुसता है वैसे यहाँ पे बारिश होने लगती है और सब लोग अप, अपने आप शांत होते। तो इसका ये मतलब है कि शायद से ये सब एक ट्रैप था। और तभी वो कहती है कि आह यूकी तुमने मेरा टेस्ट पास कर लिया है, मैं बहुत खुश हूँ। और तभी वो जोर से चला बोलते ओए सबके सब गधे लोग शांत हो जाओ। जैसे वो ऐसे बोलते वैसे सब लोग रुक जाते हैं और ये देख के यूकी भी टेंशन में बोलते हैं ये सब क्या हो रहा है। तो वो कहती है कि मैं बहुत खुश हूँ कि तुमने मेरी जान बचाने के लिए यहाँ पे आए, तो इसका ये मतलब है कि मैं तुम्हें ट्रस्ट कर सकती हूँ। मीनवाइल यहाँ पे यूनो एकदम शॉक्ड होती है क्योंकि उसको यूकी ने कुछ बुरी बुरी चीजें बोली होती। तभी वो कहती है मेरा यूकी तो मुझसे ऐसे बात नहीं करेगा, कोई ना कोई उसे डेफिनेटली कंट्रोल कर रहा है और ये सब के पीछे यही लड़की है, मैं इसे नहीं छोड़ूंगी। मीनवाइल यहाँ पे हमारी लड़की कहती है कि आह इन लोग को किसी ने अपने हिप्नोसिस वाले मैजिक में फंसा के रखा है और वो कौन है मुझे खुद को नहीं पता, तो यहाँ पे कोई और भी है। मीनवाइल हमें दिखाते हैं कि इसके बेसमेंट के अंदर नंबर नाइन्थ और तो और ये अजीब से टोपी वाला बंदा बैठे होते हैं और उसने उसकी नंबर नाइन्थ की आंख को एक जार में रखा होता है और वो कहता है ओए तू टेंशन मत ले मेरी प्यारी लड़की, मैं तुझे यहाँ पे अच्छे से रखूंगा। तो फिर यहाँ पे हमें दिखाते हैं कि हमारे नंबर नाइन्थ को इसने यहाँ पे बांध के रखा होता है और वो उससे कहता है कि देखो मुझे तुम्हारे एबिलिटी की जरूरत है, तुम्हें पता है कि मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मुझे सब पता है कि हमारे ऊपर क्या हो रहा है, हमारे ऊपर एक जंग छिड़ी हुई है और मुझे हर एक चीज सुनाई दे रही है। ये सब सुन के नंबर नाइन बोलती तुम ये सब सुन कैसे पा रहे हो। मीनवाइल यहाँ पे यूकी बैठा होता है इस प्रीस्टेस के साथ और वो उससे बोलता है कि अब हम क्या करें, हमारा अगला स्टेप क्या होने वाला है। तभी वो कहती है कि रुको मेरे डायरी के अंदर कुछ ना कुछ लिखी होगी। ऐसे बोल के वो अपने स्क्रॉल को खोलती है और उसमें ढूंढती है कि उसको कहाँ पे क्या दिख रहा है। वो बोलती है उसके सारे के सारे फॉलोअर्स क्या देख रहे हैं क्या नहीं देख रहे वो सबका सब उसे मालूम पड़ता है। फिर वो बोलती है यूकी मुझे मेरे डायरी से ये मालूम पड़ेगा नंबर नाइन्थ कहाँ पे है, वो यहाँ पे कैद है हमारे बेसमेंट में यहीं पे अटकी हुई है। तभी यूपी यूकी बोलता है अरे तुम्हारे डायरी में ये क्या लिखा हुआ है। तो वो देखता है कि दो एनिमी तो हमारे पास आने वाले हैं, हमारे ऊपर हमला करेंगे, ये सब तुम्हारे डायरी में क्या लिखा हुआ है। उस टाइम के बाद उसकी डायरी में वापस से चीजें चेंज होती है। तभी हमें दिखाते हैं बाहर सब लोग वापस से हिप्नोसिस वाले मैजिक में फंस चुके होते हैं। ये सब देख के यूकी बोलता है कि इन लोग को मैनिपुलेट कर कौन रहा है। तभी वो कहती है कि मुझे नहीं पता कि इन लोगों को कौन मैनिपुलेट कर रहा है, शायद यहाँ पे कोई और भी है। मीनवाइल यहाँ पे ये अजीब सा बंदा हमारे नंबर नाइन्थ को कहता है कि ओ क्या तुमने कभी रॉक पेपर सीजर खेला है, उसमें भी हर एक चीज मैनिपुलेट हो सकती है। वो अजीब सा ही ज्ञान बांट रहा होता है यहाँ पे। मीनवाइल यहाँ पे यूनो आती है एक एक्स लेके और वो इनके केज के अंदर घुसती है, बोलती है अरे यूकी। तभी यूकी उसको बोलते हैं यूनो क्या तुम थोड़ा टाइम बाहर रह सकती हो, मुझे थोड़ा बात करना है। तभी हमें यहाँ पे दिखाते हैं कि ये अजीब सा बंदा बोलते देखो तुम्हें ये बेल्ट दिख रहा है, ये बेल्ट मेरी ताकत है। ऐसे बोल के वो बेल्ट पहनता अपने आप को कन्वर्ट करता है एक अजीब से ट्रांसफॉर्म बोल के पावर रेंजर वाले फॉर्म में। मीनवाइल यहाँ पे यूनो आती है एक एक्स लेके और कहती है कि अभी हमें क्या करना है मुझे पता है, मैं तुम्हें मारने वाली हूँ, ओए तू मेरे बंदे को मैनिपुलेट नहीं कर सकती। उतने में उन लोग की डायरी चेंज होती है और उनको ये मालूम पड़ता है कि सबके डायरी पे एक डेड एंड आ चुका है। इसका क्या मतलब है, क्या इनके ऊपर हमला होने वाला है? हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ पे ये जो बंदा होता है ये अपने मुंह पे एक लाल कलर का टोपी पहनता है और बोलता है कि आ मैं अब एक पावर रेंजर बन चुका हूँ और एक चीज मुझे कुछ दिखता भी नहीं अच्छे से, तो मिस अब मैं जा रहा हूँ मेरे ऑसम अटैक को कंटिन्यू करने के लिए। वेल यहाँ पे बहुत सारी आतिशबाजियां होने वाली है, हजारों लोग लड़ने वाले हैं, ऐसे बोल के वो हंसते हंसते आगे बढ़ता है, बोलता है सब लोग मरेंगे और मुझे मजा आएगा। <laughs> घूम फिर के तो तुम सब मरने ही वाले हो, मैं तो बस यहाँ पे टाइम पास करने आया था, ऐसे बोल के अजीब सा डांस वांस करता है और नंबर नाइन के सामने नाच रहा होता है। नंबर नाइन उससे कहते हैं कि तुम्हें जो करना है करो, लेकिन तुमने एक मॉन्स्टर को छोड़ दिया है जो कि है यूनो गासाई, वो अपने बंदे को मरने नहीं देगी। मीनवाइल यहाँ पे यूनो देखती है कि जो आसपास में लोगों की बॉडी गिरी होती है उसके ऊपर स्माइल करके यूनो उन पर हमला करती है और उनको मारना स्टार्ट करती है। बोलते हैं यूकी इन सब लोगों की बॉडी को मारो क्योंकि ये लोग कंट्रोल हो रहे हैं। और तभी हमें दिखाता है कि जो ये नंबर, जो ये अजीब से आंख वाला बंदा होता है वो बोलता है कि मैं मेरे हिप्नोसिस मैजिक से सबको कंट्रोल कर सकता हूँ। वापस सब लोग खड़े होते हैं, जो भी डेड बॉडीज होती है वो लोग खड़े होकर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन यूनो इन सबको काट काट के आगे बढ़ती है। बोलती है कि ओए सिक्स्थ कैसे भी करके मेरे यूकी को बचा के यहाँ से निकल। तभी ये अजीब सा बिग आई बॉय कहता है कि ओ मुझे सब कुछ सुनाई दे रहा है, अब क्या हो रहा है, ऊपर वापस से जंग छिड़ी हुई है। मीनवाइल यहाँ पे यू, यूनो यूकी को बोलती है यूकी अगर तुम्हें जीना है तो तुम मेरे साथ आ जाओ, वरना तुम नंबर सिक्स को बचाते बचाते खत्म हो जाओगे, तुम चूज करो तुम्हें क्या चाहिए। अभी हमारा यूकी सोच रहा होता है कि उसे क्या करना चाहिए, क्या उसे यूनो की साइड लेनी चाहिए कि उसे प्रीस्टेस की साइड लेनी चाहिए, क्योंकि उस, उसने वादा किया था कि वो प्रीस्टेस को मरने नहीं देगा। और यहाँ पे प्रीस्टेस बोलती है भाई ये यूनो लड़की तो इसको मैनिपुलेट करी, अब मैं करूँ तो करूँ क्या। इतने में एक बंदा आता है इनके ऊपर हमला करने के लिए, बट हमारी यूनो आगे बढ़ती है और अपने एक्स से उसको काट देती है। ये सब देख के यूकी का दिमाग फट रहा होता है। तभी हमें ये लोग थोड़ा सा बैक स्टोरी देते हैं हमारी प्रीस्टेस का कि बचपन में ही वो एकदम अकेली थी और उसके पास एक बॉल था, वो बॉल उससे छीन लिया गया। उससे कुछ समय पहले वो उसकी मॉम और डैड के साथ बहुत खुश रहती थी, उसकी जो विजन थी वो बच बचपन से ही बहुत कमजोर थी। कुछ टाइम बाद जब उसके पेरेंट्स वहां से चले गए और उसके साथ थे भी तो उसको इन लोगों ने प्रीस्टेस बना दिया था। सब लोग इसकी बहुत पूजा करते थे और इसकी बातें सुनते थे क्योंकि इसके पास क्लियरवोयंस की ताकत थी कि वो आसपास के लोगों को देख सकती थी। तभी वो यहाँ पे आती थी, बहुत लोग आते थे उससे मिलने के लिए, उसको एकदम भगवान की तरह ट्रीट किया जाता था यहाँ पे। पर कुछ एक्सीडेंट के बाद जब उसके मॉम और डैड खत्म हो गए तो लोगों ने इसको एक केज में बंद कर दिया ताकि कोई भी इसे देख ना सके, और लोग इसके पूजा करते थे और इसको बहुत अब्यूज करते थे। लोगों ने इसके साथ बहुत गलत गलत चीजें की जो कि मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि ये अकेली थी और इसका देखभाल करने के लिए कोई नहीं था। तो लड़के लोगों ने इसके साथ गंदी गंदी चीजें की जो कि बहुत बेकार थी, और इसके पास से इसका फेवरेट बॉल भी इन लोगों ने ले लिया और इसको बहुत परेशान भी किया और ये हमेशा रोती रहती थी। ये सब सीन मैं आपको नहीं दिखा सकता, तो आप लोग इमेजिन करो कि क्या हुआ था इसके साथ। और ऐसे ही इसके पास जो इसका स्क्रोल था उसके अंदर ताकत आ गई। वेल इसका फ्लैशबैक खत्म होता है और यहाँ से हमारा यूकी और यूनो इस प्रीस्टेस को लेकर भाग के जा रहे होते हैं। इस वक्त प्रीस्टेस बहुत खुश होती है और मीनवाइल हमें ये मालूम पड़ता है पुलिस वाले अंकल नीचे बेसमेंट में कुछ तो कर रहे होते हैं। वो कहते हैं कि उन्होंने बैकअप को बुला के रखा है और यहाँ पे किसी ने पूरा पूरा लाइट वाइट सब काट दिया है। तभी वो कहते हैं बैकअप वाले पुलिस वाले आ रहे होंगे, तुम्हें सिर्फ मेन गेट से निकलना है और तुम ध्यान रखो। वो बोलता है कि वो नाइन्थ को ढूंढ के आएगा। मीनवाइल हमें अगले सीन में दिखाते हैं यहाँ पे रेड रेंजर वाला बंदा अपने फोन को लेकर बैठा होता है, बोलता है आह मेरी डायरी ये रिकॉर्डर है क्योंकि मैं अंधा हूं तो मुझे कुछ दिखता नहीं, इसका नाम है जस्टिस डायरी। मैं हूँ पावर रेंजर रेड रेंजर और मैं सब लोग को जस्टिस देता हूँ। वेल एनीवेज अब मेरा काम शुरू होने वाला है, मैंने तुम्हें पकड़ा है, तुम यहाँ पे अकेली फंसी हुई हो, मैं अजीब सा डांस करूंगा, ऐसा बोल के ये आगे बढ़ता है और बोलता है कि ओ बाय द वे यहाँ पे कचरा है, उसको उसकी डायरी बताती तो वो कचरा साफ करता है और बोलता चलो भाई काम अच्छा हो गया। और अभी भी उसने इस बंदी की आंख को अपने डायरी के बगल में रखा होता है, ये बहुत ही अजीब दिख रहा होता है। वो बोलता है ओके चलो आई थिंक अब मुझे मेरे बॉम्ब वॉम्ब को यूज करने की बारी आ चुकी है। ओए लड़की ये चाबी ले, खुद को यहाँ से बचा और निकल जा, मेरा काम तेरा खत्म हो चुका है, अब मैं यहाँ से निकल रहा हूँ। मीनवाइल हमारे हीरो यहाँ से भाग भाग के जा रहे होते हैं मेन गेट के पास। यहाँ पे जो फॉलोअर्स होते हैं वो लोग उनकी प्रीस्टेस को देख के बोलते हैं अरे प्रीस्टेस आप कैसी हो, आप कैसी हो। मीनवाइल यहाँ पे यूनो एकदम से थक चुकी होती है, ये लोग भाग भाग के गेट के पास पहुंचने वाले होते हैं कि लोग बोलते चलो हम बच जाएंगे, लेकिन उतने में प्रिंसेस यहाँ पे इनको रोकती है, कहती है कि नहीं नहीं रुको रुको रुको, हम यहाँ से नहीं जा सकते। तभी यूनो कहती है कि अबे तू मेरा बहुत दिमाग खराब कर रही है, मेरी तबीयत भी खराब हो रही है। इसी वक्त यूनो देखता है तो यूकी की जो आंखें होती है वो एकदम से गर्म हो चुकी होती है, तो वो कहता है कि यूनो तुम शांत रहो, मुझे इसको हैंडल करने दो। मीनवाइल यहाँ पे प्रीस्टेस और तो यूनो के बीच में झगड़ा होने वाला होता है। तभी हमारे यूकी को कॉल आता है कि ट्वेल्थ इनकी तरफ आ रहा है और वो अंधा वाला आदमी है, और यहाँ पे हमारे पुलिस वाले अंकल ने नंबर नाइन को पकड़ लिया होता है और वो कहते हैं कि उसने हर जगह बॉम्ब लगा रखा है और वो बॉम्ब फोड़ने वाला है। तभी यूनो देखते हैं कि छत के ऊपर कोई ना कोई खड़ा होता है, छत के ऊपर एक स्टूपिड आदमी खड़ा होता है, वो अपने आप को पांच पावर रेंजर्स में कन्वर्ट करता है। असल में उसने यहाँ पे अपने हिप्नोटाइज किए हुए बंदों को लेकर खड़ा रखा होता है और यहाँ पे पांच पांच पावर रेंजर होते हैं, red ranger, blue ranger, yellow ranger, green ranger और तो और पिंक रेंजर। यहाँ पे पांच रेंजर्स होते हैं और ये लोग बोलते हैं कि अब हम यहाँ पे पावर रेंजर वाला एक्ट करेंगे। आई मीन ये एनिमे के अंदर हो क्या रहा है भाई, जंग छिड़ी हुई है, लोग मर रहे हैं, यहाँ पे पावर रेंजर आके डांस कर रहे हैं। ये पांच लोग नीचे कूद के आते हैं और कहते हैं कि अब हम लोग तुम्हारे पास आएंगे और तुम पे हमला करेंगे, तुम चुपचाप से हमारी बात मान लो, तुम लोग ईवल लोग यहाँ से बच के नहीं जा सकते, हम लोग ईवल को खत्म करने आए हैं। और नंबर सिक्स तुम भी ट्रिक हो चुकी हो, मेरे इस जाल में फंस चुकी हो, तुम्हारे सारे के सारे क्राइम खत्म होने वाले हैं और हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। ऐसा बोल के ये पांचों के पांचों पावर रेंजर धीरे धीरे करके आगे बढ़ते हैं और वो कहता है कि मैंने सबको मेरे हिप्नोसिस में फंसा के रखा है और ये तुम्हारा डेड एंड होने वाला है, यहाँ पे बॉम्ब फटेगा और तुम सब के सब खत्म हो जाओगे। ये सब सुन के पांचों के पांचों लोग भाग भाग के आते हैं और हमारे यूकी की डायरी में भी कुछ भी लिख के नहीं आ, आ रहा होता है। उसे ये मालूम पड़ता है कि जो बंदा है वो सेकंड वाला है राइट साइड से, तो वो बोलते हैं अरे ये लोग चीटिंग करके लोग शिफ्ट हो गए यहाँ से वहां। और यूनो बोलते कि मैं इन लोग को संभाल लूंगी, तुम टेंशन मत लो। वो एक पत्थर उठाती है और अपना एक्स लेके आगे बढ़ती है। वो कहती है कि जो असली ट्वेल्थ है वो तो अंधा है, ठीक है, तो इसका ये मतलब है कि मैं इनको फंसा सकती हूँ। ऐसे बोल के भाग भाग के जाती है और पत्थर फेंकती है एक दीवार के ऊपर। सारे के सारे बंदे उस पत्थर की तरफ देखते हैं और लेकिन जो एक बंदा होता है वो आवाज की तरफ देखता है और वो फटाक से यू, यूनो आगे बढ़ते है और उस बंदे का मुंडी काट देती है अपने एक्स के साथ। और वो बंदा होता है रेड रेंजर जो कि रियल वाला बंदा होता है। फिर वो उसको मारती है और बोलती है तुमने सही कहा था, वो सेकंड था लेफ्ट हैंड साइड से। वेल इसके बाद वो बंदा मर जाता है और उसका डेड एंड जैसी वो मरता है वैसे यहाँ पे बॉम्ब फटता है और सब लोग यहाँ से भागना स्टार्ट करते हैं। तभी नंबर नाइन्थ कहती है तुम मुझे मेरा फोन दो, मेरे पास एस्केप डायरी, हम लोग यहाँ से निकल सकते हैं पुलिस वाले। मीनवाइल यूकी यहाँ पे थक के गिर जाती है और जैसी वो गिरी होती है वो कहती है कि यूकी मैं बहुत थक चुकी हूँ, मेरा हेल्प करो। लेकिन यहाँ पे प्रीस्टेस पूरा पूरा गेट बंद करते हुए बोलती है आ मेरा प्लान आखिर कामयाब हो ही गया। यहाँ पे कुछ गुंडे लोग आते हैं और वो लोग हमारी यूकी और तो और यूनो को एक दूसरे दूर करते हैं और प्रीस्टेस को बोलते हैं जब उसके प्लान कामयाब हो चुका है तो वो कहते हैं कि अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि मैं कौन हूँ। ऐसा बोल के वो यहाँ पे आगे बढ़ती है, सिगरेट पीती है और कहती है कि तुम लोग अब फंस चुके हो। कहती है जब जिस दिन उसके ऊपर हमला हुआ था और उसकी पूरी डिग्निटी चोरी हो गई थी तब से उसने अपने आप को अंदर से खत्म कर दिया था। और वो कहती है कि अब मैं सबको खत्म करूंगी, मुझे गॉड बनना है। ऐसा बोल के वो जाती है यूकी के पास और उसको किस करती है और यूनो ये सब देख रही होती है। यूनो को बहुत गुस्सा आता है, यूनो अपनी आंखों से आंसू गिरते है तभी वो कहती है ये तुम्हारा डेड एंड होने वाला है यूकी और यूनो, तुम लोग कुछ नहीं कर सकते। लेकिन रुको रुको रुको, मेरे स्क्रोल में डेड एंड क्यों लिखा हुआ है?
उसी वक्त यूनो गुस्सा होती है, वो अपना हाथ छुड़वाती है और अपने एक्स के साथ आसपास के लोगों को मारती है और गुस्से में आगे बढ़ती है प्रीशियस के ऊपर हमला करने के लिए। वो अपना नेक्स्ट अटैक मारती है और प्रीशियस का हाथ काट देती है लिटरली, और वो जाती है यूकी के पास। यूकी बोलता है कि यूनो हमें यहाँ से भाग के निकलना पड़ेगा। तभी यूनो कहती है कि नहीं, तुम मेरा फोन पकड़ो और खुद का फोन पकड़ के यहाँ से निकलो, ऐसे बोल के उसको धक्का मारती है और वो ब्रिज से नीचे गिरता है और वो नीचे गिर के भागने लगता है और यहाँ पे वो बेहोश होकर गिर चुकी होती है। तो प्रीशियस उसको पकड़ते हुए बोलती है कि नंबर सेकंड तुम तो गई। मीनवाइल यहाँ पे पुलिस वाले अंकल और तो और हमारे नंबर नाइन्थ इन लोग को छत से देख रहे होते। तभी पुलिस वाला कहता है कि मेरा बैकअप तो यहाँ पे आ चुका है, लेकिन अब हम यहाँ से निकले कैसे। मीनवाइल हमें अगले सीन में दिखाते कि प्रीशियस के हाथ को लोग बांध रहे होते और कहते कि मैम आपका बहुत खून बह चुका है, आप प्लीज थोड़ा टाइम शांत रहिए। वो कहती कि नहीं नहीं नहीं, मुझे पहले ही बहुत दुख मिला और अब मैं इस दुनिया को नहीं छोड़ूंगी, ऐसे बोल के जाती यूनो के पास और बोलती यूनो अब मैं तुम्हें फंसाने वाली हूँ, मैं तुम्हारे यूकी को यहाँ पे लेके आऊंगी। यूकी यहाँ पे छत के नीचे छुपा होता है और उसको वहां पे एक बॉल दिखता है। वो बोलता है कि बॉल क्या चीज है, अब मैं करूँ तो करूँ क्या, मैं मेरी यूनो को कैसे बचाऊं, भले ही वो थोड़ी सी अजीब सी थी लेकिन वो हमेशा मेरी जान बचाती थी, मुझे उसे बचाना पड़ेगा, मैं कितना डरपोक हूँ, वो मुझसे सच में बहुत प्यार करती थी, मैं करूँ तो करूँ क्या, ऐसा बोलकर रो, रो रहा होता है। उसको बगल में वापस से वही बॉल दिखता है। मीनवाइल यहाँ पे प्रीस्टेस बोलती है कि अब मैं तुम्हें यूज करूंगी, ऐसे बोल के वो अपना लाउड स्पीकर लेके आती है और यूनो के कपड़े फाड़ती है और कहती है कि सुनो यूकी, तुम कहाँ भी छुपे हो, फटाक से यहाँ पे आओ और अपनी लड़की को बचा ले, वरना जो मेरे दोस्त लोग हैं और मेरे फॉलोअर्स है वो लोग इसको बहुत बुरी तरीके से परेशान करेंगे, वो लोग इसे मारेंगे पीटेंगे और इसके साथ गंदी गंदी चीजें करेंगे। ये सब सुन के यूकी को बहुत गुस्सा आता है। वो बोलता है कि मैं यूनो को ऐसे मरने नहीं दे सकता, मैं करूँ तो करूँ क्या। वो गुस्से में चिल्लाता है और भाग भाग के आगे आता है और उसको पहले की सब चीजें याद आ रही होती है कैसे उसने इतना सा टाइम स्पेंड किया था यूनो के साथ। वो अपने हर जगह से भाग के आता है, उसको बहुत सारे किस याद आते हैं यूकी और यूनो वाले। वो भाग के आता है, एक एक्स लेके सबको दूर भगाता है, बोलता है हट जाओ मेरी लड़की से, हट जाओ, ऐसे बोल के वो यहाँ पे थक हार के पहुंचा होता है। फिर वो अपने जेब से एक डांट निकालता है, बोलता है मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तभी वो बंदी कहती है कि आह तो तुम बहुत जल्दी आ गए अपनी प्रिंसेस को बचाने के लिए। वेल, उसकी तो हालत खराब हो चुकी है और ये तुम्हारा डेड एंड है, तुम मुझसे बच के नहीं जा सकते यूकी। तभी प्रिंसेस कहती है कि अब तुम कुछ भी कर लो, लेकिन यूकी बोलता है रुको पहले मुझे एक कपड़ा डालने दो। तो वो अपना जैकेट निकाल के यूनो के ऊपर डालता है और ये सब देख के वो प्रिंसेस बहुत गुस्सा होती है। यूकी उसका बॉल हवा में फेंकता है, बोलता है यही तुम्हारा बॉल था ना। वो बॉल देख के एकदम से कंफ्यूज होती है और सारे के सारे लोग उसी बॉल को देख रहे होते हैं। तो सबका क्लियर वो भी यही दिखाता है कि सब लोग का नजर बॉल के ऊपर है, तो वो अपने स्क्रोल को नहीं देख पाती अच्छे से। और इसी मौके का फायदा उठा के यूकी एक डांट मारता है उसके स्क्रोल के ऊपर और उसका स्क्रोल हल्का सा फट जाता है, जिस वजह से उसका फ्यूचर डायरी अभी डैमेज हो चुका है। तो वो बोलती है ओह ये बॉल, ये बॉल कहाँ था, कितने समय बाद यहाँ पे आ रहा है, ऐसा बोल के बॉल को पकड़ने जाती है, लेकिन उसका हाथ कटा होता है तो वो बॉल को नहीं टच कर पाती है और उसके डायरी को डैमेज होने की वजह से वो यहाँ पे मर जाती है। और यूनो हमारे यूकी को पकड़ के रोने लगती है, बोलती है Yuki thank you so much कि तुम यहाँ पे आ गए। इसके बाद पुलिस वाले यहाँ पे आते हैं, वो लोग सबको बाहर लेके जाते हैं। यूनो और यूकी यहाँ पे साथ में बैठे होते हैं और यूकी यूनो को किस करता है और बोलता है कि my love I love you. यहाँ पे इनके बीच में तो प्यार हो चुका है। मीनवाइल यहाँ पे हमारे नंबर नाइन्थ अपने बाइक पे जा रही होती है और बोलती है पुलिस वाले ने मेरा ईमेल एड्रेस क्यों लिया, और पुलिस वाला उसको मेल करने स्टार्ट करता है। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारी जो यूनो होती है वो किसी के घर के खिड़की को साफ करती है, फिर उसके ऊपर वो टेप लगा के उसको तोड़ के घर के अंदर घुस जाती है। हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि एक एयरपोर्ट के पास हमारा हीरो वेट कर रहा होता है। असल में वो उसकी मॉम का वेट कर रहा होता है। वो अपने डायरी को चेक करता है तो उसे ये मालूम पड़ता है कि उसकी मॉम थोड़ा लेट आ रही है आज। फिर उसकी मॉम यहाँ पे आती है, अपने बेटे को पकड़ते हुए बोलती है मेरा बेटा कितना बड़ा हो गया, कितना हैंडसम हो गया मेरा बेटा, वाओ। और ये लोग टैक्सी में बैठ के आगे बढ़ रहे होते हैं। उसकी मॉम बोलती है बेटा तुमने कब से खाना वाना खाया कि नहीं, तुम्हें पता है कि मैं गेम डिजाइनर हूँ तो मुझे बहुत सारे महीनों के लिए बाहर ही काम करना पड़ता है, लेकिन आज तो मैं पूरा दिन तुम्हारे साथ स्पेंड करूँ क्योंकि तुम मेरे बेटे हो और मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। और ये बताओ तुमने कोई गर्लफ्रेंड वर्लफ्रेंड सेट की कि नहीं, अकेले ही रहते हो क्या अभी भी? कोई ना कोई गर्लफ्रेंड तो होगी, इतने हैंडसम जो हो तुम, तुम मेरे बेटे हो यार। ऐसे बोल के उसकी मॉम अंदर आती है उनके घर के पास। जैसे वो पहुंचे तो बोलती है अरे बेटा ये कांच किसने तोड़ा। तभी यूकी अपने फोन में चेक करता है तो उसको ये मालूम पड़ता है कि उनके घर पे कोई ना कोई घुस चुका है। यूकी फटाफट घर में घुसता है, ऊपर जाता है तो देखता है अपने रूम में, तो वहां पे यूनो होती है जो कि उसके घर में उसके सब साफ सफाई कर रही होती है और कहती है आज मैं तुम्हारे मॉम से मिलने के लिए आई हूँ, आज मैं उनकी बहू बन के यहाँ पे आऊंगी और मैं उन्हें अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाऊंगी। ये सब देख के यूकी बोलते नहीं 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 तुम ये सब नहीं कर सकती। तभी यू, यूकी की मॉम चेक करे तो उनके घर में खाना बन रहा होता है, तो यूनो को यूकी पकड़ता है और बोलते ओए तू छुप जा फटाक से। तभी उसकी मॉम ऊपर उसके रूम में आ रही होती है, तो यूनो और यूकी दोनों के दोनों यहाँ पे फंसे होते हैं। यूनो कहते हैं कि अब मैं तुम्हारी मॉम से मिलूंगा, तुम्हें कहना है कि मैं बहुत सुंदर दिखती हूँ। तो यूकी बोलता है नहीं नहीं नहीं, ऐसा बोल के उसको अपने कबर्ड में छुपाता है और बोलता है मॉम यहाँ पे कोई भी नहीं है, मैं अकेला हूँ। तो उसकी मॉम बोलती है नहीं यूकी, मुझे किसी न किसी लड़की की यहाँ पे आवाज आ रही है। उसकी मॉम यहाँ पे आती है, बोलती है तुमने रूम तो बहुत अच्छा साफ किया, ये सब क्या हो रहा है। यूनो यहाँ पे मस्त स्माइल कर रही होती है, बोलती है मुझे तुम्हारे मॉम से मिलने दो, मुझे तुम्हारे मॉम से मिलने दो। लेकिन यूकी इस गेट को बंद ही रखता है। यूनो गेट खोलने की कोशिश करती है और उसकी मॉम बोलती है मुझे लड़की की आवाज आ रही है, कहाँ पे है लड़की। यूकी बोलता है कि नहीं यहाँ पे कोई नहीं है मॉम, बाहर निकलो। और यूनो भी गेट खोल रही होती है। उतने में उसकी मॉम आगे बढ़ के बोलती है बेटा तू तेरी गर्लफ्रेंड को छुपा रहा है ना, मुझे सब पता है, चल हट, मुझे दिखा तेरी गर्लफ्रेंड कहाँ पे है। यूकी बोलता है कि नहीं मॉम मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, प्लीज आप मेरी बात सुनिए। तभी यूनो जोर से धक्का मारती है और यूकी भी अपनी मॉम से धक्का खा रहा होता है। यूकी अपनी मॉम को हक करता है और उनको पकड़े गोल गोल घूमकर रूम से बाहर निकाल के रूम लॉक करता है और बोलता है नहीं मॉम अब नहीं आ सकती। इतने में यूनो भी यहाँ से बाहर आती है और वो यूकी के कबर्ड को खोल के उसमें से अजीब अजीब मैगजीन देखती है। ये मैगजीन का सीन मैं आपको नहीं दिखा सकता। इतने में यूकी की मॉम रूम में आती है, बोलती है बेटा तुम्हारे पास ये सब मैगजीन क्यों है और ये सुंदर लड़की कौन है। इसके बाद ये लोग एक दूसरे को इंट्रोड्यूस कराते हैं, खाना खाने बैठते हैं। तभी यूनो अपने आप को इंट्रोड्यूस कराती है और यूकी की मॉम कहती है कि तुम तो बहुत ब्यूटीफुल हो, तुम मेरे बेटे के लिए बहुत अच्छी गर्लफ्रेंड हो। इसके बाद यूनो उनको थोड़ा सा सब्जी देती है, तो उसकी मॉम जब सब्जी खाती है तो बोलती है वाह ये बहुत टेस्टी है। ये सुन के यूकी को बहुत धक्का लगता है, वो बोलता है मेरी मॉम को तो वैसे भी चीजें पसंद नहीं आती किसी और की, लेकिन उसको इसकी खाना कैसे पसंद आ गया। तभी यूकी की मॉम कहती है यूनो तुम तो मेरी बहू बन सकती हो। ये सुन के यूनो ब्लश करती है और यूकी यहाँ पे टेंशन में आता है। वेल इसके बाद ये लोग थोड़ी बहुत बातें करते हैं। यूनो की यूकी की मॉम यूनो से बहुत बात करते हुए बोलती है मैं बहुत खुश हूँ कि तुम मेरे बेटे का ध्यान रख रहे हो, प्लीज इसका ध्यान रखना। फिर हमें ये दिखाते हैं कुछ दिन बाद हमारी जो नंबर नाइन्थ होती है वो एक डॉक्टर के पास जाके अपनी आंख चेक करवा रही होती है। डॉक्टर उसको बोलता है कि मैंने यहाँ पे नकली आंख लगा दी, तुम इसको ला के सेट कर सकती हो। वेल वो बोलती है ठीक है डॉक्टर, अब तुमने मेरा बहुत ख्याल रखा, लेकिन छोटे बच्चे कौन है? तो वो कहता है कि अरे ये छोटे बच्चे ऑर्फन है जिनके पेरेंट्स खत्म हो चुके हैं, तो मैं इनको यहाँ पे संभाल रहा हूँ। इसमें से एक बच्चा होता है जिसके हाथ में दो पपेट होते हैं। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कैसे यहाँ पे नंबर नाइन सोच रही होती है कैसे यूकी और यूनो ने नंबर सिक्स को मारा और वहां पे पूरा चीजें क्लियर कर लिया। फिर डॉक्टर उसे थोड़ा दवा देता है, वो दवा खा के यहाँ से निकलती है। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ पे यूकी की मॉम यूनो को उसके बचपन के फोटोज दिखा रही होती है, बोलती है देखो ये कितना नंगू पंगू था, ये कितना गोलू मोलू था, लॉल, ऐसे ऐसे ये लोग हंस रहे होते हैं। तभी यूकी यहाँ पे आता है, बोलता है मॉम आप इसको ये सब फोटो नहीं दिखा सकती, इस, इसमें मैं नंगू पंगू हूँ, ये सब मत दिखाओ। फिर यूकी की मॉम बोलती है मेरे पास और बहुत सारे फोटोज है। इसके बाद यूकी जाता है पॉटी कर रहा होता है, बोलता है अरे भाई मैं कहाँ फंस गया, मेरी मॉम ये सब कर क्या रही है डूड, अरे टॉयलेट पेपर खत्म हो गया, अब मैं क्या करूं। इतने में यूनो आती है और गेट खोल बोलती है ये लो आपका टॉयलेट पेपर। वो बोलता है अबे ओए मुझे हगने दे ठीक से भाई, तू क्या कर रही है, टॉयलेट पेपर तू क्यों ला के दे रही है मेरे को। मीनवाइल ये सब चीजें हमारा गॉड ऊपर से देख रहे होते हैं और मस्त खाना खा रहे होते हैं। बोलते आह आज का दिन तो बहुत इंटरेस्टिंग था, मुझे तो मजा आ रहा है। और जो गॉड के साथ छोटी बच्ची होती है वो भी कहते हैं कि हाँ हाँ खाना बहुत टेस्टी है। बाकी बारह लोग के बारे में भी देखते हैं, लेकिन अब यूकी के बारे में क्यों देखते तो मीनवेल यहाँ पे हमें दिखाते हैं यूकी की मॉम यूनो और यूकी से बात कर रही कहती है कि वो तीन दिन और यहाँ पे है और वो कहते हैं कि यहाँ पे एक और बंदा आने वाला है जो कि एक छोटा बच्चा होगा जिसका इसको ध्यान रखना है, क्योंकि उसके पेरेंट्स की डेथ हो चुकी है तो इसको उस बच्चे का ध्यान रखना पड़ेगा ताकि वो बच्चा यहाँ पे रहे कुछ दिन तक। तो इनको एक तरह से उसकी बेबी सिटिंग करनी ये सब बोल के मॉम यहाँ से निकलती है और बोलती है यूनो और यूकी तुम लोग एक साथ यूकी के रूम में सो सकते हो। फिर यूकी की मॉम जाती है उसके रूम में, बेड नीचे रख सकते है और बोलती है यूनो यहाँ पे ही और हाँ अगर तुमने रात को कुछ भी कांड किया तो शोर मत करना इतना। इसके बाद हमें दिखाते हैं कि यूनो जाती है नहाने के लिए और यूकी अपने रूम में लेटा होता है और अपने डैड और मॉम को देख रहा होता है और वो अपने फैमिली फ़ोटो में देखता है तो उसको यहाँ पे दिखता है कि वहाँ पे यूनो भी आ चुके बोलता है नहीं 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 ऐसा नहीं हो सकता, मैं इस बंदे से शादी नहीं करूँगा। मीनवाइल यूनो जब नहा रही होती तो वो बोलती है यार यूकी की मॉम कितनी अच्छी है, उन्होंने मेरे टावल भी लाया, चलो मैं बहुत खुश हूँ कि इनकी मॉम एक्चुअली अच्छी है वरना मुझे कुछ गंदी चीज करनी पड़ सकती थी। फिर वो नहा के बाहर निकलती है और जैसी वो रूम में जाती है तो हमें ये दिखाती है वो यहाँ पे सो रही होती है और बोलती है ओए यूकी तू मुझ पे हमला कब करेगा, तू और मैं अकेले हैं तेरे रूम में और अभी रात के साढ़े साढ़े दस बज रहे हैं, हम लोग कुछ ना कुछ उल्टी सीधी चीजें कर सकते हैं। तो यूकी बोलता है नहीं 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 मैं कुछ नहीं करने वाला, मुझे तेरे से प्यार नहीं है समझी ना, और हम लोग कोई भी अंडरस्टैंड चीज नहीं करेंगे, हम दोनों के दोनों बच्चे हैं। वेल उसके बाद यूनो अपना फोन दिखाते और बोलती है कि नहीं लेकिन ट्वेंटी एट जुलाई को तुम मेरे साथ शादी कर लोगे, देखो इसमें लिखा हुआ है तुम्हारे फ्यूचर डायरी में कि हम लोग की हैप्पी एंडिंग होगी तभी। तो ये सब देखे बोलते अरे लेकिन फ्यूचर चेंज तो होगा, तो वो कहती चेंज होगा, मैं चेंज होने दूंगी ही नहीं। यहाँ पे लोग बातें बातें करते हैं और वो बोलते हैं यूकी तुम मेरे साथ प्यार में पागल हो जाओगे ट्वेंटी एट जुलाई तक, ये बात तो कंफर्म है। तो यूकी बोलते हैं अच्छा ठीक है, ऐसा बोल के गुड नाइट करके सो जाता है। बोलते हैं मैं और यूनो नहीं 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 ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन वो बोलता है अरे यार लेकिन ये क्यूट तो है यार, वो बहुत प्यारी भी दिखती है, शायद ऐसा हो भी जाए। ऐसी रात के ढाई बज चुके होते हैं और यूनो और यूकी दोनों के दोनों सो रहे होते हैं। लेकिन तभी यूनो बोलते हैं चलो अच्छा है कि यूकी की मॉम एक अच्छी औरत है वरना मुझे उन्हें खत्म करना पड़ता। और तभी हमें दिखाते हैं कि उसके बैग में बहुत सारे हथियार होते हैं। वेल फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि सुबह सुबह ये लोग नींद से उठते हैं, तभी यूनो जैसी सो रही होती यूकी उठता और अपने गेट के बाहर देखता है तो यहाँ पे उनका नया विजिटर आया होता है जो कि एक छोटा पपेट वाला बच्चा होता है जिसको हमने पहले देखा था। ये बच्चा यहाँ पे आता है, बोलता है हेलो आपसे मिलकर मुझे अच्छा लगा, आप लोग बहुत अच्छे हो, ये देखो मेरे पपेट से मिलो। और ये बच्चा इनके रूम में जैसे ही घुसता है तो वो बोलता है आह अब मुझे मेरा काम शुरू करना पड़ेगा। इसके बाद वो जाके बैठता है और यहाँ पे स्केच वेच कर रहा होता है, ड्रॉइंग कर रहा होता है, सबके साथ टाइम पास करता है। बोलता है देखो ये यूनो दीदी है, ये यूकी भैया है और ये हम सब लोग है, ऐसे बोल के कैची लेके इसको काट रहा होता है। बोलता है कि चलो अभी मैं इसको काट के थोड़ा आगे बढ़ता हूँ। फिर वो बोलता है कि यूनो दीदी मेरे को ये आपको देना है, ऐसा वो बोल के भाग भाग के जाता है यूनो के पास उसको हक करने, लेकिन वो स्लिप होता है और सीजर्स को भोंक देता है यूनो के अंदर। लेकिन यूनो बोलती है नहीं नहीं टेंशन मत लो, ये तो इसने मेरे को नहीं भोंका, इसने इस पिलो के अंदर भोंका, मैंने बचा लिया अपने आप को। फिर वो बच्चा बोलता है ओ माय गॉड सॉरी, ऐसे बोल के हंसते हंसते जाता है सुसु करने के लिए। फिर वो जैसे सुसु करने बैठता है वैसे वो अपने जेब में से अपनी डायरी निकालता है, बोलता है आह यूकी और यूनो इनको तो मुझे मारना ही पड़ेगा मेरी डायरी में से, मतलब ये बंदा भी एक डायरी यूजर है, लिटरली एक बच्चा। वेल अब इसके आगे क्या होने वाला है, ये बच्चा इनको कैसे मारेगा, क्या करेगा और इसकी स्टोरी में आगे क्या होने वाला है, वो सब जानने के लिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, क्योंकि इसका नेक्स्ट पार्ट में बहुत जल्दी लेके आऊंगा। आज के लिए बस इतना ही। मेरा नाम है sasbekt और बात अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।